हेलो, नमस्ते, सत श्री अकाल और स्वागत आप सभी का Unacademy CLAT पे। आज आप लोगों को 10 मिनट का इंतजार जरूर कराया, लेकिन मैं सोच रहा था कि आज सारे बच्चे वेटिंग में ही दिख जाएंगे या फिर आज भी बच्चे सोते ही रह जाएंगे, लेकिन बहुत ही खुशी है इस बात की कि आज बच्चा सुबह इंतजार करता हुआ मेरे साथ मिल पाया है। मैं आप लोगों को बता दूं, रात को काफी लेट सोया था और सुबह फिर जल्दी उठना पड़ गया। क्यों? क्योंकि बहुत सारा कंटेंट बनाना था भाई, पूरा एक साल का मोस्ट इंपॉर्टेंट कंटेंट जो है वो आप सभी के लिए लेकर आना था। काजल जी, अताय, आत्या जी, तनु, सोनम, आकाश, सोनाली, लक्ष्य, खुशी, मोटिवेशन, मुद्रा, संगमित्रा जी, आयुषी, आशीष, क्या बात है यार। Everybody very very warm welcome. अगर किसी का नाम ना ले पाऊं, निशु, फैजान, अरशद, क्या बात है, छाया, खुशी, दिव्या, मनीषा जी, क्या बात है, मुस्कान जी, शिवम, श्रेया, उजरा, वैष्णवी, अंशिका, छाया, डॉक्टर रावण राजा, क्या बात है। I am so sorry अगर किसी का नाम ना ले पाऊं, क्यों? क्योंकि इतने सारे भड़ाके के साथ मेरे साथ मैसेज आए हैं कि मैं शायद नाम किसी किसी के मिस कर गया हूंगा। क्विकली सेशन को लाइक और शेयर करके आगे बढ़ते हैं ताकि आपके सभी दोस्तों को आज कुछ फायदा हो सके। और ओपन चैलेंज कर रहा हूं हर एडटेक को, हर उस टीचर को बताने के लिए कि आज का जो सेशन है it's gonna be such an important, जो कि आपके एग्जामिनेशंस के अंदर आपको बड़ी मदद करेगा। आपको मेरी याद जरूर आएगी जब आप एग्जाम में बैठ के मेरे इन क्वेश्चंस को देख रहे होंगे। आज हमने ओवरऑल दो स्प्लिट के अंदर ये पूरा सेशन करने वाले हैं। First split that would be your you know 6 months and then again 6 months, लेकिन मैंने इनके अंदर बाइफर्केशंस नहीं किए हैं, मैंने कंप्लीट 1 ईयर को दो स्प्लिट में रखा है। I hope I am clear with this. अगर क्लियर है तो एक पॉजिटिविटी के साथ करता हूं शुरुआत। सहारे ढूंढने की आदत नहीं है, सहारे ढूंढने की आदत नहीं है हमारी, हम अकेले ही पूरी महफिल को हिलाने का हौसला रखते हैं मेरे दोस्त। तो अगर आप में भी सहारा ढूंढने की आदत नहीं है तो आप भी हिला सकते हैं सबकी महफिल। जी हां, और वो सिर्फ एक ही तरीके से हिल सकती है, वो है एग्जामिनेशंस को पास करके अपनी ड्रीम कॉलेज को पाना। ठीक है, चलिए इसी के साथ में शुरुआत करते हैं सभी के साथ। चलिए चलिए शुरू करते हैं। Is everybody ready? क्या सभी तैयार हैं भाई? जरा let me check कि लाइक का एक बटन जो है वो दब चुका है क्या?
क्या बात है भाई, everybody is very very active. और मैं बता दूं भाई, ये सारा पीडीएफ जो आज मैं पीडीएफ देने वाला हूं, ये पीडीएफ आप सभी को कहां मिलने वाला है? ओनली एंड ओनली एक ही जगह, that is DNA by VK. तो प्लीज इसे फॉलो कर लें और मेरे साथ जुड़ जाएं। क्यों? क्यों? क्योंकि आपको इसके अलावा और कहीं पे मेरी पीडीएफ नहीं मिल सकती। सेकंड इंपॉर्टेंट चीज, बहुत सारे बच्चों ने कल भी डिमांड किया था कि सर मॉक टेस्ट आप इतना पढ़ा दिए हैं, अब उसको सर अप्लाई कहां करें? तो आपके लिए mhcet और CUET वाले बच्चों के लिए मॉक टेस्ट का पैक बना दिया गया है अनअकैडमी के द्वारा। 15 मॉक्स इसके अंदर होने वाले हैं और आप इसे परचेस कर सकते हैं with the code Y Vijay five, Vijay five, बस इतना सा लिखेंगे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट भी यहां पे मिल जाएगा। शुरुआत करता हूं पहले और जबरदस्त सवाल के साथ में। फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर यह रहा, dash becomes the first country in Asia and the second in the world to launch hydrogen powered train. Guys and girls, ये सवाल बड़ा ही जबरदस्त सवाल है। चलिए क्विकली, गुड मॉर्निंग। अरे भाई एक बात और, जिस जिसको मैंने गुड मॉर्निंग नहीं बोला हो तो आज मेरे को माफ कर दीजिएगा। क्यों? क्योंकि आज एक साथ भीड़ जो है वो बहुत से एकदम से आई, तो मैं बहुत सारे लोगों को मिस कर गया। लेकिन यार आप लोगों को जब तक गुड मॉर्निंग ही ना बोलूं ना, तब तक मेरे अंदर भी एक सुबह का जो एहसास है वो मुझे हो ही नहीं पाता है। आप लोग ही हैं जो कि वो एहसास मुझे करवाते हैं। Quickly guys and girls, let us see, let us see how many of you know this answer. Hello hello, नमस्कार जी, वापस आ चुके हैं। बहुत ही बेहतरीन समय जो है वो निकाल चुके हैं भैया। ये तो आप दूसरों से, चलिए भैया काफी लोगों में आज जो है लड़ाई फसाद दंगा हो गया है यहाँ पे। कृपा कर रहा हूं और आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि अब शांति बरकरार रखें। क्यों? क्यों? क्योंकि आज एक बहुत बड़े टेक्निकल ग्लिच के साथ के साथ पावर भी कट हो गया भैया, किसी का तो नजर लग गया है। जैसे ही हम जिस दिन कुछ बहुत बड़ा करने वाले होते हैं, कोई ना कोई जो है फिस करके चला जाता है। चलिए सर, पूरा मूड खराब हो गया। अरे आपसे सोचिए, मैंने पूरी रात मेहनत की, रात के 2 बजे तक मैंने आपके लिए ये पूरा कंटेंट बनाया। सुबह 5:30 बजे से मैं फिर लग गया आपके इसी कंटेंट को बनाने में। ऑलमोस्ट मेरी तो रात की नींद भी सिर्फ मात्र 3 घंटे की हुई है, ठीक है। और फिर उसके बाद में जो है मैं यहां पर आके क्लास जो है बीच में रुक गया। आप सोचिए कितना ही गुस्सा आया होगा।
मैंने तो लताड़ दिया पूरी टीम को कि भैया क्या सिस्टम है ये, कैसे बिगड़ गया ये सिस्टम, तुरंत के तुरंत इसके अंदर बदलाव किया जाए। चलिए चलिए, शुक्रगुजार हैं कि आखिरकार फाइनली कुछ हमारे सामने जो है यहां पे ऑप्शंस जो है वो क्लियर हो पाए हैं। चलिए क्विकली गाइस, सर एक बात बता दें, आप यहां क्या सिर्फ आपके कुछ लोग पढ़ सकते हैं या मैं दो तीन साल से आपसे जुड़ा हूं, आपको मैसेज नहीं कर सकते? कार्तिक जी, अगर आप लोग इसी तरीके से लड़ेंगे झगड़ेंगे बेटा जी तो काम कैसे चलेगा? सर मैं बोलते बोलते थक गया कि कोई बिल पे कर दिया करो लाइट का, आप सुनते ही नहीं। अरे अभय जी, मेरा बिल एडवांस पे होता है भैया, इट इज पेड एडवांसली, ठीक है। कार्तिक बेटा, आपका और सभी बच्चों का यहाँ पे तहे दिल से स्वागत है भाई। मेरे लिए हर बच्चा बराबर है and everybody is so equal to me, ठीक है, सब मेरे लिए एक समान है, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं भैया। करेक्ट आंसर यहाँ पे ऑलमोस्ट बच्चे ने मेरे तक पहुंचा दिया है कि सर चाइना। बहुत ही बढ़िया। आपको मैं बता दूं भैया, ये बहुत बड़ा आउटकमिंग है जो कि चाइना ने अभी रिसेंटली किया है, जहां पे dash become the first country in the Asia and second in the world to launch the hydrogen powered. देखिए वेरी इंपॉर्टेंट क्या है बेटा, वर्ल्ड के अंदर हाइड्रोजन की कैपेसिटी जो है वो हमें क्रिएट करने की जरूरत है, जहां पे हम वाटर को यूज कर रहे हैं। जी हाँ, हाइड्रोजन फ्यूल सेल्स जो है ये हाइड्रोजन और एयर को यूज कर रहे हैं वाटर क्रिएट करने के लिए, उससे जो है ट्रेन को चलाया जा रहा है। And this has happened in very importantly China, and now India is, Bharat की पहली made in India hydrogen train आप देख पा रहे होंगे। अब भारत इस दौड़ के अंदर आगे चल चुका है। सर चाइना की तो है, नजर लगी थी, उसका नाम लेते ही कुछ चला जाता है। <laughs> हाँ भैया, चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। Which state commenced the India's first Nilgiri tahr project? चलिए आई थिंक से बुला सकें। Let me let me let me let me do this quickly guys. चलिए चलिए एकदम स्पीड के अंदर भाई। नहीं नहीं, अब गायब नहीं होंगे भाई, बहुत हो गए गायब यार। चलिए let me share this with everybody, सभी को वापस से बुला लेते हैं। आई थिंक बहुत सारा बच्चा जो है बेचारा आज मेरे कारण परेशान हुआ है। मैं उस सभी बच्चे से जो है तहे दिल से माफ़ी मांगना चाहूँगा यार, क्यों क्योंकि आज का जो दिन है ना ये बहुत इंपॉर्टेंट था। मैंने बहुत मेहनत की थी कि आप लोगों के लिए कुछ इतना बेहतरीन लेकर आऊँ कि एक बच्चे को जो है इसके बाद पुराने current affairs का जो है सोचना भी ना पड़े, लेकिन किसी ना किसी की तो इतनी गंदी नज़र लगी कि सब गड़बड़ा गया है मामला। चलिए।
अरे लाइक से कोई फर्क नहीं पड़ता यार, बच्चे का नुकसान नहीं होना चाहिए यार, that is very important for me. बच्चे का बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा ना, that is very bad for me. चलिए बहुत बढ़िया। सो यहाँ पे है जिस स्टेट ने अभी रिसेंटली नीलगिरी थार प्रोजेक्ट चलाया है, देखिए तमिलनाडु के अंदर जो है ये आपको नीलगिरी थार्स दिखाई देंगे, ठीक है, ये आप देख पा रहे होंगे नीलगिरी थार जो है ये बेसिकली ओनली माउंटेन्स जो कि सदर्न इंडिया के अंदर है, जहां पे लगभग 12 स्पीसीज अवेलेबल हैं और इसकी पॉपुलेशन बेटा सिर्फ 3122 है। आईयूसीएन स्टेटस जो है वो इंडेंजर्ड है। इसके लिए जो है नीलगिरी थार प्रोजेक्ट को जो है लॉन्च किया गया है, स्टार्ट किया गया है। कहां पर किया गया है बच्चा? तमिलनाडु में किया गया है। And please mark my words, these are most most and most and very important questions. ये सभी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे, इनको एक भी बच्चा मिस मत कर देना। इसकी पीडीएफ जो है वो आपको क्लास के बाद मिल जाएगी, इसका जरूर प्रिंट आउट निकलवा लेना बेटा। सर आप प्लीज सॉरी मत फील करिए, हमारा नुकसान नहीं हो सकता जब तक आप साथ हैं। धन्यवाद धन्यवाद धन्यवाद। चलिए भैया अब एक बार जरा क्विकली सभी बच्चों को एक बार बोल दो कि जुड़ जाए भैया, फटाफट से सारे जुड़ जाए, यहाँ पे बहुत लेट हो गया है। खैर एनीवेज अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा। Which city police has won the best police award for 2021? 2021 के अंदर बेस्ट पुलिस किसको अवार्ड मिला था? चलिए चलिए क्विकली गाइस एवरीबॉडी स्पीड करेंगे, एकदम स्पीड में आंसर आना चाहिए। आई थिंक कुछ बच्चों को मैंने बोल दिया था कि 12 बजे से हम स्टार्ट करेंगे, तो वो बच्चा 12 बजे ही जुड़ने वाला है मेरे हिसाब से। उन्होंने अपना फोन वोन अलग रख दिया होगा, अपने काम में लग गए होंगे और 12 बजे का इंतजार अब कर रहे होंगे। लेकिन हम तो आधे घंटे पहले ही आ गए, साढ़े ग्यारह ही आ गए, है ना। बहुत गलत हुआ, बहुत बेइंसाफी है रे कालिया। चलिए क्विकली गाइस कम ऑन, क्या बात है यार। देखिए आपको मोटिवेशन मिलना बहुत जरूरी है। I always persist on this, ठीक है। ये तो धोखा है, कोई बात नहीं यार, देखिए धोखा नहीं है। आ, लाइट आते ही मैंने सोचा कि अब समय वेस्ट नहीं करना चाहिए, तुरंत से जो है आ जाना चाहिए आप लोगों के लिए। हालांकि ये सेशन जो है अब मैं मात्र एक घंटे का ही रखूंगा और आज हम इस सेशन को शाम को रखेंगे इवनिंग के अंदर, ठीक है बेटा, ताकि हर बच्चा जुड़ सके, हर बच्चा आ सके। या फिर हम इसको नेक्स्ट संडे रखेंगे। हम कोशिश करते हैं कि जितना हो सके आज इसको करवाने की, और बच्चा अगर जुड़ जाता है अगले आधे घंटे में तब तो हम ये पूरा सेशन करेंगे, अदरवाइज हम इस सेशन को नेक्स्ट संडे करेंगे, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है यार। This is very important session, मैं आपको सच बता रहा हूं। इस सेशन की इंपॉर्टेंस जो है वो सिर्फ क्वेश्चन आंसर से नहीं है, ठीक है। सोनिया जी आपने मेरा एक घंटे वेट किया, सर आज ही करवा दो। कोशिश करूंगा अगर आज बच्चा पूरा आ जाता है तो आज ही कर देंगे। नागपुर पुलिस को जो है बेटा ये अवार्ड दिया गया है 2021 के अंदर बेस्ट पुलिस। देखिए बेस्ट पुलिस का अवार्ड क्यों दिया जाता है मैं आपको बता दूं, ये इसलिए दिया जाता है कि आपके यहाँ पे कितने केसेस रजिस्टर हुए। सर नेक्स्ट संडे थ्री बार रख लो सर, कोशिश यही रखूंगा कि नेक्स्ट संडे हम, अ, कंप्लीट 1 ईयर को एक ही साथ लेकर आ जाएं, दो स्प्लिट में ला आकर एक साथ पूरा करवा दें, ठीक है। चलिए आगे बढ़ता हूं बेटा, नेक्स्ट सवाल आपके सामने ये रहा। Who has been conferred with Assam state's highest civilian award Assam Vaibhav for his contribution in cancer treatment? आप तो पूरा करवा दो, बच्चा काम भी रहेगा तो कोई दिक्कत नहीं, रिकॉर्डिंग देख लेगा। कोशिश यार देखो एक्चुअली क्या होता है ना यार, आ, आप लोग मेरे साथ लाइव हैं, देखिए रिचा जी बुरा मत मानेगा, ठीक है, आ, लेकिन प्रॉब्लम ये है बच्चा कि हर बच्चे को मैंने एक चीज प्रॉमिस करी है यार। देखिए मैं क्या है, मैन ऑफ वर्ड हूं, मैंने एक बार जबान दे दी ना तो मैं अब उस बच्चे के साथ धोखा नहीं करने दूंगा यार। उस बच्चे को मैंने सबको बुलाया था आज कि मैं आपके लिए ये पूरा कंटेंट तैयार कर रहा हूं और इतनी मेहनत भी की सबके लिए, और वो बच्चा लाइव में क्या होता है कि चीजें याद करना आसान हो जाती हैं, ठीक है, बहुत आसान हो जाती हैं जिस तरीके से हम तैयारी करवाते हैं, राइट। बहुत बढ़िया है बेटा। डॉक्टर तपन सैकिया साहब जो है ये ऑन्कोलॉजिस्ट हैं। कौन है बच्चे? He is an oncologist. इनको बेसिकली ये one of the highest civilian award है आसाम के अंदर, ठीक है। अभी रंजन गोगोई साहब जो कि हमारे ex chief justice of India थे, राम मंदिर में जिनका बहुत बड़ा हाथ रहा था डिसीजन देने में, उनको भी बेसिकली ये आ, आ, आसाम वैभव अवार्ड जो है वो दिया गया था। सो ये है आपके सामने डॉक्टर तपन साहब जो कि एक ऑन्कोलॉजिस्ट हैं, जो कि कैंसर ट्रीटमेंट के लिए इन्होंने बहुत बेहतरीन काम किया है अपनी सोसाइटी के अंदर, उसी के लिए इनको ये अवार्ड दिया गया है। ये है हमारे doctor Tapan Saikia ji. Correct answer is your D. जिन जिन लोगों ने डी आंसर दिया है उनका सभी का करेक्ट है। आगे बढ़ता हूं। Which union ministry launch the Prajwala challenge? Prajwala challenge कौन से मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया है? कम ऑन, क्या बात है। नैसी डियास कह रही हैं कि मैं इनसे मिली हूं, बहुत अच्छी बात है यार। He is one of the best personality. और मैंने इनका इंटरव्यू देखा था। सर एक मिनट में कुछ लोगों को बुला के आई, बिल्कुल जितने लोग हैं सबको बुला लाओ भाई। अगर हम वापस से वहीं पहुंच गए जहां से हमने शुरुआत की थी तब तो इन सेशन को पूरा करेंगे, अदरवाइज इस सेशन को हम नेक्स्ट संडे के लिए ही रखेंगे। नेक्स्ट संडे के लिए ही हम इस सेशन को रख पाएंगे, बिकॉज मैं आपको क्लियरली बोल देता हूं यार बच्चा, देखिए प्रॉब्लम ये नहीं है कि आप लोग आए, देखिए आप समझिए कि आप लोग मेरे साथ हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन हमें हर बच्चे का सोचना है। आपके भी वो कोई भाई होंगे, कोई दोस्त होंगे, कोई और होंगे, है ना, उन सभी के लिए भी आपको समझने की जरूरत है। चलिए quickly everybody answer. Sir latest तो रंजन गोगोई वाला है, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, रंजन गोगोई जी लेटेस्ट वाले हैं, मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया बेटा, लेकिन मैंने आपको जो ऑप्शंस दिए आपको वहां से लेना है। चलिए चलिए बहुत बढ़िया। तो सर शाम को क्लास नहीं होगी क्या? नहीं, फिर एक ही क्लास जो है उसी में फिनिश कर देंगे यार, क्या कहना है आप लोगों का, आपका क्या कहना है कि हम एक बड़ी पूरी क्लास ले लें, एक बड़ी पूरी क्लास ले लें जिसमें हम पूरा ही वन ईयर जो है वो पूरा कंक्लूड कर दें, या फिर इसको स्प्लिट में रखें। देखिए एक लंबी क्लास में आप लोग थक जाएँगे, इसलिए मैंने कोशिश किया था कि मैं दो स्प्लिट तीन-तीन घंटे में करूँगा, ठीक है, तो शायद आप लोगों के लिए एडवांटेजेबल होता है ना। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो ministry of rural development, ministry of rural development ने जो है प्रज्वला योजना को लॉन्च किया है। प्रज्वला चैलेंज जो है basically it has been launch under the Deen Dayal Antyodaya Yojana, ठीक है। सो यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं, जो नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन है उसके अंडर बेसिकली हमारे गाँव देहात के अंदर जो है बेसिकली हमारे जो लोग हैं उनका किस तरीके से लाइवलीहुड को हम और बेटर कर सकते हैं। And the Prajwal challenge has been launched to invite ideas, किस तरीके के आइडियाज हम उनसे ले सकते हैं, क्या सॉल्यूशंस हो सकते हैं समस्याओं के, एंड साथ के साथ किस तरीके से उनके ऊपर एक्ट कर सकते हैं। यह है आपका प्रज्वला चैलेंज। अगले सवाल की तरफ बढ़ता हूँ। Who took oath as 39th president of Brazil? बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, क्यों इंपॉर्टेंट है? और बड़े भाई मेरे आप कहां हो सर, इन दिनों मिलते ही नहीं। चलिए भैया क्विकली गाइस, क्विकली, हर बच्चे का आंसर चाहिए भैया, I want everybody to answer it, ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। अब मैं आपसे क्या पूछा हूँ, थर्टी नाइन्थ प्रेसिडेंट पूछा हूँ। और ब्राजील क्यों इंपॉर्टेंट है बेटा? क्यों? क्योंकि पहला तो अभी ब्राजील लाइमलाइट में किसके लिए रहा, आईसीजे, है ना, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के अंदर जो है सबसे पहले जो बेसिकली केस भेजा गया था किसके द्वारा भेजा गया था, ब्राजील के द्वारा, है ना, है ना, जो इसराइल के अंदर जो अभी इसराइल और गाजा का जो स्ट्रिप का जो प्रॉब्लम चल रहा है उसका, ठीक है। दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट है कि भैया अब हमारी जो जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी है वो किसके पास गई है, ब्राजील के पास गई है। किसके पास गई है, ब्राजील के पास गई है। तो ये जो जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी हमने पकड़ाई थी, किसको पकड़ाई थी? ये हमारे सामने लुलू डा सिल्वा साहब आए थे, लुलू डा सिल्वा साहब को ये हमने पकड़ाई थी, ठीक है भैया। So the correct answer is your B, Lula da Silva ji. चलिए, how many people will be awarded the Pravasi Bharatiya Samman award this year? ये अवार्ड जो है ये उन लोगों को दिया जाता है, हाँ लुलू नाम है इनका बेटा, प्लीज जरा इनको क्रिटिसाइज मत कीजिएगा, नाम कैसा भी हो सकता है, लुल्लू टुल्लू पुल्लू कुछ भी हो सकता है, ये नाम से आपको याद रखना बड़ा आसान हो जाएगा। लुल्लू, बड़ी क्लास लीजिएगा, ठीक है। आई थिंक दो स्प्लिट में लेना ज्यादा फायदेमंद होगा, आई थिंक दो स्प्लिट में लेना ज्यादा फायदेमंद होने वाला है। चलिए देखिए, भारतीय सम्मान, भारतीय प्रवासी अवार्ड जो है ये दिया जाता है उन इंडियन ओरिजिन को या फिर इंडियन एनआरआईज को जो कि भारत के लिए बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन किए हैं, ठीक है। और आपको पता होगा अभी फेडेक्स के सीईओ साहब रामा नरंजन साहब जो हैं उनको भी ये अवार्ड दिया गया था, ठीक है। So how many people will be awarded the Pravasi Bharatiya Samman award this year, मतलब 2023 की बात कर रहा हूँ, ठीक है बेटा। कितना 27। बहुत ही बढ़िया, बेहतरीन, जबरदस्त, एकदम शानदार। करेक्ट आंसर क्या है? 27। और these awards are given to individuals who have achieved remarkable success not only in India but also internationally. उन लोगों को यह अवार्ड दिया जाता है। हाँ सर जी, स्प्लिट करके बर्डन ज्यादा नहीं होगा और अच्छे से समझ आएगा। इसलिए महत्वपूर्ण यह है कि हम स्प्लिट करेंगे थ्री थ्री आवर्स की ईच, ताकि आपका पूरा एक साल कवर करा दूं मात्र छह घंटे में। देखिए कोई ये कह देता है ना आपको कि तीन घंटे में पूरा साल हो जाए, भैया देखिए ये तो बकवास है, तीन घंटे में पूरा साल के क्वेश्चंस तो नहीं हो सकते। हाँ, अगर घास काटनी है तो घास तो काट दी जाएगी, लेकिन मेरा तो भैया फितरत में भी नहीं है। हम तो जब करते हैं तो डेप्थ के अंदर पूरी चीज करते हैं और मोस्ट से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। The government of India has launched the SMART programme to boost R and D in Ayodhya, sorry Ayodhya कह रहा हूं, Ayurveda. What does S stand in the SMART? देखिए मैंने आपको कहा था आर एंड डी बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। चलिए क्विकली गाइस, अच्छा बिना मतलब के मार दिया, ठीक है। अगर आपने उसका वीडियो रिकॉर्डिंग वगैरह बनाया है तो आप अपने नियरेस्ट जो भी सीनियर पुलिस ऑफिसर हैं, सुप्रिटेंडेंट ऑफ पुलिस, वहां पे आप उनकी कंप्लेंट कर सकते हैं, जिसके लिए उनके ऊपर एक्शन लिया जाएगा, ठीक है। आपकी क्लास हिम्मत में जान डाल देती है, बहुत अच्छा, बहुत बहुत धन्यवाद भाई, बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक है। सो आपको बहुत अच्छे से समझा दूं इस बारे में कि अगर ऐसा कभी कोई पुलिस वाला करता है तो आप उसके ऊपर हाथ नहीं उठा सकते। कई बार आप सोचते हैं कि पुलिस वाला ने थप्पड़ मार दिया, हम उसको वापस मार देंगे तो काम बराबर हो जाएगा। नहीं भैया, अगर पुलिस वाले ने आप पे थप्पड़ लगा दिया है तो आपको उसकी अगर कोई वीडियो रिकॉर्डिंग आपने बनाई है, वहां पे कोई चश्मदीद गवाह है या फिर वहां पे कोई सीसीटीवी कैमरे की फुटेज है, उसके तहत आप उनके सीनियर को पुलिस को अंदर जाके जो है बेसिकली, अ, कंप्लेंट कर सकते हैं, जिसके ऊपर जो है उनको बिल्कुल कंप्लेंट के ऊपर सजा मिलेगी, साथ के साथ में हो सकता है उनका सस्पेंशन ऑर्डर तक आज भी निकल जाए। ये आपको किसको करनी है बेटा? एसपी साहब को करनी है, ठीक है। चलिए चलिए, बहुत आसान सा लग रहा होगा। करेक्ट आंसर क्या है बेटा? साइंस। क्या है बेटा? करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन सी होगा correct, that is the National Commission for Indian System for Medicine ने Central Council of Research in Ayurvedic Science, ये दोनों ने मिलके जो है ये बेसिकली एक नया, अ, आर एन डी मिशन जो है उसको स्टार्ट किया है। देखिए एम बहुत इंपॉर्टेंट होगा। मैंने जैसे आपको कहा कि आर एन डी इसलिए इंपॉर्टेंट है बिकॉज अभी हम बेसिकली जेनरिक दवाइयों पे डिपेंडेंट है। जेनरिक दवाई कौन सी है? वो दवाइयां जिनके पेटेंट एक्सपायर हो जाते हैं, उसके बाद हम उनमें छोटे-मोटे बदलाव करके जो है बेसिकली मेडिसिन का एक नया प्रारूप खड़ा कर देते हैं, जैसे क्रोसिन और एस्पिरिन है, है ना। इसी तरीके से बहुत सारी मेडिसिन आती हैं। सो हमारा काम है to boost scientific research in the priority health care research such as through the Ayurveda college and hospitals. इसके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है बेटा। चलिए आगे बढ़ता हूं और अगला सवाल आपके सामने लेकर आता हूं। Which startup build the Azadi Sat satellite which is made by 750 school girls? देखिए हर साल इसरो जो है ये एक बहुत बड़ी मुहिम है जो कि इसरो ने स्टार्ट की है।
इसरो जो है हर साल बच्चों को एक एग्जाम होता है, उस एग्जाम के द्वारा जो है बच्चे सेलेक्ट होते हैं जो कि इसरो के साथ काम कर सकते हैं। उसी में से सर जी आपसे बात करनी है पर्सनली, कैसे कांटेक्ट करूं? विधि जी आप मुझसे डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हैं। आंसर सही हो रहे हैं, अच्छा लग रहा है आज। मांडवी जी आप रेगुलर हैं, मुझे आप रेगुलर दिख रही हैं मांडवी जी, और जो रेगुलर है उसके सवाल करेक्ट होने का कोई ऑप्शन ही नहीं बचता है कि उसके रॉन्ग हो जाए। बस कंसिस्टेंसी आप मुझे दे दीजिए। मैंने आपसे क्या मांगा, जैसे सुभाष चंद्र बोस ने कहा तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, वैसे ही आपके विजेंद्र सर कहते हैं तुम मुझे कंसिस्टेंसी दो मैं तुम्हें सक्सेस दूंगा। बात बराबर है भैया, तुम मुझे, तुम मुझे अपना समय और कंसिस्टेंसी दो, मैं तुम्हें सक्सेस दूंगा। ठीक है भैया, बहुत बढ़िया। Space kids India, space kids India जो है ये वो ऑर्गेनाइजेशन है जिसने बेसिकली आजादी सेट, सेट का सैटेलाइट है जो कि डेवलप किया है। यहां पे 750 गर्ल्स हैं जिन्होंने इंडिया की लाइटेस्ट सैटेलाइट जो कि आजादी सेट है with the help of ISRO जो है लॉन्च किया है। ISRO Indian Space Research Organisation. और ये किसके अंडर आता है बेटा? अटल इनोवेशन मिशन के अंदर आता है ये वाला जो आप अभी मेरे सामने देख पा रहे हैं। ये मेरा भी आंसर आज करेक्ट हो रहे हैं भैया। हम क्या बोले थे, आज के सेशन के बाद आप लोग एक नया कॉन्फिडेंस, एक नई ऊर्जा के साथ घर जाएंगे। तो इस चीज का वादा किए हैं तो वादा निभाएंगे ना, है ना? हम झूठ नहीं बोलते हैं कभी भाई, हमें मतलब भी नहीं है और हमें पसंद भी नहीं है। ठीक है, ओके। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ता हूं बेटा, और अगला सवाल ये रहा, Which Indian athlete has won under 15 British Open squash title recently? किसने जीता है? स्क्वैश गेम देखा है आप में से बहुत सारों ने। एक सामने दीवार होती है और एक ऐसे मार रहे होते हैं, टकाटक टकाटक, इधर उधर बॉल भीड़ बढ़ा के आ रही होती है, दैट इज स्क्वैश। तो हमारी अभी रिसेंटली कौन सी खिलाड़ी हैं जिन्होंने ये टाइटल जीता है अंडर 15, अंडर 15 का, जो कि ब्रिटिश ओपन स्क्वैश टाइटल है। क्विकली गाइस एंड गर्ल्स। अरे नहीं यार, बिहारी थोड़े है भाई। चलिए अनहद सिंह, क्या बात है मालिया, क्या बात है मेरे लाल, वाह, वेरी गुड, वेरी गुड यार, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, जबरदस्त, वेरी नाइस। करेक्ट आंसर है आपका अनहद सिंह जी, अनहद सिंह जी। बेटा आज का जो ये मैं जो ये आपका कंप्लीट 1 ईयर लेकर आया हूं ना, ये 1 ईयर आपके सारे के सारे सेगमेंट्स को छू देगा, एवरीथिंग। यहां पे आपको साइंस, यहां पे आपको स्पोर्ट्स, यहां पे आपको स्टेट के स्कीम्स, यहां पे आपको इंटरनेशनल, लीगल, ट्रेड, सब कुछ, कल्चर, सब कुछ आपको यहां पे मिल जाएगा। GI tags A to Z जो मोस्ट इंपॉर्टेंट हो सकता था वो सब कुछ मैं यहां पर आपको इस सेशन में दे दूंगा। लेकिन आपसे सबसे दरख्वास्त है, आज ये सेशन पूरा नहीं हो पाएगा, हम इस सेशन को अपकमिंग संडे को कंटिन्यू करेंगे। जो आने वाला संडे है उस संडे को हम इसे कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। चलिए, so correct answer is your Anahat ji. India की राइजिंग स्टार है अनहत सिंह, जिन्होंने ब्रिटिश जूनियर ओपन जो है ये जीता है किसमें बेटा? अंडर 15 में, ठीक है। तो आज हम ओनली 50 क्वेश्चंस करेंगे, बाकी बचे हुए क्वेश्चंस हम नेक्स्ट सेशन के अंदर कंटिन्यू करेंगे। अगला सवाल आपके सामने आने से पहले बता दूं, अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं for any examinations related to your AILET, तो बेटा आपके लिए 3 ईयर एग्जामिनेशंस के अंदर एक महीने का ऑफर चल रहा है जबरदस्त वाला, यूटिलाइज कीजिए और कोड यूज कीजिए बेटा विजय 5। क्या यूज करना है कोड? विजय 5। जल्दी से जुड़ जाइए, समय बहुत कम है। और ये उन बच्चों के लिए जिनकी तैयारी बहुत स्ट्रांग है, लेकिन अब वो चेक करना चाहते हैं कि किस लेवल की तैयारी की है, तो मॉक तो देना पड़ेगा ना, मॉक तो देना पड़ेगा। सो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा कि आप सभी लोग जो हैं प्लीज जाइए और तुरंत की तुरंत जो है अपना ओलेट का हमारा जो जीत है उसे परचेस कीजिए और कोड यूज कीजिएगा विजय 5। क्या कोड यूज करना है बेटा? विजय 5। चलिए, और पीडीएफ कहां मिलेगी? ओनली एंड ओनली एक ही जगह है, डीएनए बाय वीके। चलिए अगला सवाल, Who among the following has been appointed as the new managing director and CEO of Paytm Payments Bank? देखिए इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि पेटीएम पेमेंट्स बैंक जो है अभी रिसेंटली जो है आरबीआई के गाइडलाइन के द्वारा यहां पे इसको बैन कर दिया गया है। Use of Paytm is banned, इसके अंदर डिपॉजिट्स लेना और बाकी ट्रांजैक्शंस को बैन किया गया है। तो कौन है जो कि पेटीएम के नए सीईओ बने हैं पेटीएम बैंक के? क्या वो सचिन दीक्षित जी हैं, त्रिलोक शर्मा जी हैं, विवेक अरोड़ा जी हैं या सुरेंद्र चावला जी हैं? क्विकली गाइस एंड गर्ल्स, एकदम स्पीड से भैया, चलिए quickly guys, quickly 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 भैया, कम ऑन, चलिए चलिए, बहुत बढ़िया। Rao Sapna Gupta ji, smart S stand for scope. बिल्कुल बेटा, स्कोप ही स्टैंड करता है स्मार्ट के अंदर। अगर मैंने कुछ गलत बोल दिया हो तो उसके लिए एक बार चेक कर लूंगा मैं। सपना जी बिल्कुल, आ, जो स्कोप है, स्मार्ट है, उसके अंदर पहला जो वर्ड है that is scope only, scope for Ayurveda and research. Sir मैं कब से मैसेज कर रही हूं, देख ही नहीं रहे। यार बेटा जब मैं स्क्रीन के ऊपर होता हूं तब शायद आपका मैसेज नहीं देख पाता हूं, लेकिन जब हम कमेंट की तरफ आते हैं, जब आप लोगों को आंसर देने के लिए कहा जाता है, तब मैं पूरा पूरा खो जाता हूं आप ही के कमेंट्स के अंदर।
अच्छा नहीं बेटा, that is scope, that is scope, ठीक है। चलिए, सो द करेक्ट आंसर क्या है? सुरेंद्र चावला जी जो है यहां पे करेक्ट आंसर है। ये है आपके सामने सुरेंद्र चावला जी, जिनको अभी रिसेंटली अपॉइंट किया है as a managing director and CEO, और उसके बाद से आतंक मच गया। अगला सवाल आपके सामने ये रहा, the famous footballer Gareth Frank Bale who took retirement from the football belongs to which country? Very important player भैया। चलिए क्विकली गाइस, बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए, the famous football player that is Gareth Frank Bale, ठीक है। और अगर फुटबॉल के आप दीवाने हैं तो आपके लिए तो ये सवाल बड़ा ही आसान हो जाएगा। चलिए sir, I have not done my CA for CUET UG LLB, is it enough for और what extra should I do? बेटा आप मेरी मैराथन्स को सबको बहुत अच्छे से पढ़ लीजिएगा अगर आपने पुराना अपना सीए अभी तक नहीं पढ़ा है तो, ठीक है। यहां पे मैं कंक्लूसिव आपके सामने ले आऊंगा। सर आज मिल जाइएगा क्या? चलिए चलिए, नहीं नहीं बेटा, आज तो आपको सिर्फ 50 क्वेश्चन से मिलेंगे। सर एक बच्चे का आंसर आया है, कुछ देखते हैं क्या बोल रहे हैं वो। सर मेरी तबीयत खराब है फिर भी आपकी क्लास ले रहा हूँ, कितनी देर तक वेट की थी आपका? सुहानी जी आपने मेरा इंतजार किया, इसके लिए तहे दिल से शुक्रिया गुजार हूं आपका। लेकिन आपको बता दूं बेटा, मैं तो पूरी रात इंतजार किया हूं इस क्लास का, पूरी रात कि कब सुबह होगी और एक एक बच्चे को जो है मैं वो सवाल पकड़ाता हूं जो उसको एग्जाम में सीधे मिलने वाले हैं। Correct answer is your Wales. ये वेल्स से, वेल्स जो है वहां से बिलोंग करते हैं। कौन? गेराथ बेले जी। कहां से? वेल्स से बिलोंग करते हैं बच्चा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले सवाल की तरफ आता हूं। Who is the composer of the Golden Globe Award winning song Naatu Naatu from the movie RR? देखिए आरआर मूवी से रिलेटेड जो है, साइकोलॉजिस्ट जी आपका मैसेज मुझे दिख नहीं पाया है, प्लीज एक बार फिर से अपना डाल दीजिए, जरा फिर से एक बार डाल दीजिए जब तक हम इस क्वेश्चन की तरफ जाते हैं। चलिए, who is the Golden Globe Award winner for Naatu Naatu? इसका कंपोजर कौन था बेटा? देखिए आरआर से रिलेटेड सवाल आपसे बहुत सारे पूछे जाएंगे, ये सवाल बहुत महत्वपूर्ण है। चलिए भैया quickly guys and girls, quickly quickly. चलिए बेटा विजय शंकर साहब थे, if I am not wrong, psychologist Vijay Shankar was handling this before this, I am not pretty much sure about it. आप एक बार क्रॉस वेरीफाई जरूर कर लीजिएगा।
ठीक है, क्या बात है, एक लाइन से आंसर आया है एम एम किरवानी साहब। ये हैं आपके सामने एम एम किरवानी साहब, जिनको ये अवार्ड मिला है for the Naatu Naatu song. किसके लिए बेटा? नाटो नाटो। चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा। Who has become the first woman pilot to run Sukhoi fighter jet at Veer Guardian 2023 in Japan? चलिए, किसने सुखोई फाइटर प्लेन को चलाया है? आपको पता है Sukhoi one of the devastating fighter plane है इंडिया के पास में, और उसे बेसिकली एक फाइटर प्लेन जो कि एक लेडी ने चलाया है, क्या वो अवनी जी हैं या अवनी चतुर्वेदी जी हैं या भावना जी हैं या शिवांगी सिंह हैं? चलिए देखिएगा प्लीज, इसमें दो नाम है, अवनी दो है, अवनी लेखरा है और अवनी चतुर्वेदी है। तो प्लीज ए या बी में आंसर दीजिएगा, अवनी मत लिखिएगा, आप लोग मेरे साथ गेम खेल जाएंगे वरना, है ना। या फिर आगे का लास्ट नेम लिखिएगा, लेखरा या फिर चतुर्वेदी जी। चलिए भैया, क्या बात है यार, आज गलतियां क्यों नहीं कर रहे हो? क्यों मुझे मन नहीं कर रहा कि मैं तुम लोगों को थोड़ा डांट पिलाऊं और तुम्हें समझाऊं क्या कर रहे हो? अरे भाई आज तो एकदम चीर फाड़ कर दिए हैं जीके का आप, हैं क्या गजब बात भाई, मजा आ गया। चतुर्वेदी जी के साथ में सभी लोग जुड़ गए हैं। अवनी चतुर्वेदी जी, ये दिख रही है आपको शख्स, one of the you know first person female pilot जिसने सुखोई को रन किया है, और इनका नाम है अवनी चतुर्वेदी जी। इतना सारा बच्चा जो है वो हमारा करेक्ट जा रहा है, एक बच्चा गलत नहीं आ रहा भाई। I am pretty much shocked and pretty much happy to see कि रिजल्ट जो है बेहतरीन है, 100% देख पा रहा हूं यार, मजा आ रहा है, सच बता रहा हूं। यही रिजल्ट पूरे जितने क्वेश्चन कराऊं उसमें सब यही रिजल्ट दे देना यार, ठीक है। चलिए अगला सवाल, where does India stand in the Henley's passport index for 2023? 2023 के हेनलेस पासपोर्ट इंडेक्स में इंडिया कहां स्टैंड करता है? सचिन चौरसिया जी गलत कैसा कर सकते हैं आप? अब नहीं होना चाहिए, ये आप सही देंगे, ये जवाब आप सब सही देंगे। अब चलिए quickly guys and girls, let us know about it. चलिए, अरे रुको रे बाबा, सपना जी उन्नति, अरे नहीं बेटा साइकोलॉजिस्ट, दो ही तो सवाल गलत हुआ है बच्चे, मतलब रेशियो अबाउ 80% चल रहा है भाई, अमेजिंग, बहुत बढ़िया। भारत की 2023 के अंदर जो है हेनलेस पासपोर्ट इंडेक्स के अंदर क्या रैंक थी? 80 थी। अब बताइए 2024 में क्या है? 2024 में क्या आई है? 2024 में हमारी हेनलेस पासपोर्ट इंडेक्स जो है ये 2024 में हमारी क्या रैंक आई है?
जल्दी से लिख डालिए, जल्दी से। अरे वाह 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 मेरे चीतो, वाह क्या बात है, बहुत बढ़िया। सो ये रहा हमारा इंडिया, प्यारा सा इंडिया जिसकी रैंक है 80 और हम 57 कंट्रीज के अंदर जो है विदाउट वीजा ट्रेवल कर पाते थे, जहां पे अब अगर हम आज के टाइम पे देखें तो we can go to up to 65 countries. हम 65 कंट्रीज के अंदर फ्री ऑफ वीजा जो है ट्रेवल कर सकते हैं। ठीक है, हम हालांकि 5 पायदान नीचे गिर गए हैं, लेकिन फिर भी हमारी, अ, फ्री ट्रेवलिंग कंट्रीज जो है वो जरूर बढ़ी है। ठीक है, ओके, चलिए बेटा नेक्स्ट सवाल, where is India's first centre of excellence in online gaming to be setup? देखिए ऑनलाइन गेम आप में से बहुत सारे बच्चे खेलते होंगे। कल मैं ऑनलाइन क्लास पढ़ा रहा था, एक बच्चे ने बोला सर पी एस फाइव मिल जाए, है ना, ऑनलाइन गेमिंग खेलते होंगे। ठीक है, यस बेटा, 65 कंट्रीज में हम फ्री वीजा ट्रेवल कर सकते हैं। फ्री वीजा मतलब आपको वीजा ऑन अराइवल मिल जाएगा, आपको प्रायर वीजा लेने की जरूरत नहीं है। ठीक है, वहीं पे जब हम टॉप पे बात करें तो बेटा जैसे आपके फ्रांस हो गए, जैसे आपके ये कंट्रीज हैं, ठीक है, यहां पे, अ, जापान हो गया, ये बेसिकली 193 कंट्रीज के अंदर जो है विदाउट वीजा ट्रैवल कर सकते हैं। आप सोच रहे हैं 193। चलिए बहुत बढ़िया, शिलोंग के अंदर किया जा रहा है बेटा, शिलोंग। नॉर्थ ईस्ट रीजन को हमने काफी बेहतर डेवलपमेंट की तरफ जो है पुश किया है, बिकॉज ये आइसोलेटेड पहले की तरफ से हम देख पा रहे थे। पहले नॉर्थ ईस्ट को काफी आइसोलेटेड रखा गया था, उसे जो है अब आइसोलेटेड नहीं रखा जा रहा है। अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर, उससे पहले बता दूं, सेंटर फॉर एक्सीलेंस जो है ये शिलोंग के अंदर स्टैब्लिश किया गया है और ये एक तरीके से जो हमारे बच्चे हैं और जो ट्रेनिंग, अ, सॉफ्टवेयर डिजाइन कर रहे हैं उन लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा, बिकॉज आपको मैं बता दूं it is expected to catalyse the startups. जो हमारे स्टार्टअप्स हैं जो कि ऑनलाइन गेम्स बनाते हैं उनके लिए बहुत बड़ा एडवांटेज होने वाला है। ठीक है, ओके, भारतीय विजिट करना है पहले पूरा, बिल्कुल एक बार विजिट जरूर कीजिएगा। Who among the following was named as the president of COP28 climate conference? चलिए ये कहां पर हुई है और आपको बता दूं कॉप 28 के साथ के साथ आपको वाइल्ड लाइफ कॉप 14 के बारे में भी पता होना चाहिए। चलिए चलिए कम ऑन गाइस, चलिए चलिए शाबाश। आई थिंक जितना भी बच्चा यहां जुड़ा हुआ है वो वो बच्चा है जो कि पहले मेरे साथ जुड़ गया था स्टार्ट में और उसने लाइक का बटन दबा दिया। सोचिए 142 बच्चा लाइव है, 245 लाइक्स है, मतलब बड़ा ही ब्लंडर है भाई, बड़ा जबरदस्त ब्लंडर है यार। इतना सारा बच्चा लाइव था, मेरे को इतना गुस्सा आ रहा है ना इस लाइट के ऊपर कि मैं फोड़ डालेगा अभी जाके जो है हमारा अजमेर विद्युत वितरण लिमिट जो है वहां पे जाके आग लगा देगा वहां जाके, मन तो ऐसा कर रहा है।
इतना सारा बच्चे का नुकसान हो गया है। खैर कोई बात नहीं। सुल्तान अल जबेर साहब, ये यूएई के अंदर जो है कॉप 28 की मीटिंग जो है उसको रखी गई थी। एंड कॉप 28 के जो प्रेसिडेंट थे वो कौन थे? सुल्तान अल जबेर साहब। ठीक है बेटा। और बेसिकली कॉप की फुल फॉर्म अगर हो तो it is conference of parties. क्या होता है बेटा? It is conference of party. ठीक है, चलिए आगे बढ़ता हूं और समझते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Pineapple Express phenomena which was seen in the news is related to which field? Pineapple phenomena आपको पता होगा, पाइनएप्पल फिनोमिना। और अगर थोड़ा हिंट बताऊं तो अमेरिका की तरफ देखने को मिला था, हवाई अमेरिका, कुछ याद आ रहा है? हवाई और अमेरिका, ऐसा कुछ याद आ रहा है तो वहीं से आप समझ जाएंगे कि क्या था वो। सर आप इतने स्मार्ट क्यों हो? शायद मैं ठोकर खा खा के स्मार्ट हुआ हूं। <laughs> बादाम तो नहीं खाता मैं। ठीक है रोहन पांडे जी, रोहन पांडे जी आप भी बहुत स्मार्ट हैं यार, यू आर वेरी स्मार्ट। चलिए quickly guys and girls, let us let us go ahead. क्या बात है, मेट्रोलॉजी, वेरी गुड यार, मेट्रोलॉजी से डिपेंडेंट है। देखिए अभी रिसेंटली आपको मैं एक फिगर के द्वारा दिखाता हूं। ये देखिए हवाई की तरफ से जो है ये एयर का फ्लो हुआ कैलिफोर्निया की तरफ, और जो ये प्रेशर क्रिएट हुआ ये पाइनएप्पल शेप के अंदर हुआ। इसी को कहा गया where where the atmospheric starts near the Hawaii and stretches towards the US West Coast and it is known as Pineapple Express. भूल मत जाइएगा, छाप लीजिएगा। सॉरी सर मैंने ज्वाइन किया था बट वेट किया तो आपका ग्लिच हुआ तो काफी लेट हो गई थी। कोई बात नहीं भाई, बहुत सारा बच्चा 12 बजे आएगा मुझे पता है। ट्वेल्व ओ क्लॉक उसको लग रहा है कि ट्वेल्व ओ क्लॉक स्टार्ट हुई है, लेकिन हम तो साढ़े ग्यारह ही स्टार्ट हो गए थे, उसके लिए माफ कीजिएगा। हाँ जरा रिवाइंड करके देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। Which district of Kerala has been considered the first constitution literate district? मतलब हर बच्चे को, बच्चे बच्चे को पता है कि भैया यहां पे संविधान को पढ़ लिया है सबने। <laughs> चलिए क्विकली गाइस, चलिए सम्यक जी कह रहे हैं सबसे पहला जवाब सम्यक जी का आया है भाई। मैं सबको देख रहा हूं, लेट मी सी। अच्छा लाइक्स कितना हो गया? अरे मैंने रिफ्रेश ही नहीं किया भाई। मैं आज जब मैं पढ़ाने लगता हूं मैं फ्लो में बह जाता हूं यार, मैं भूल जाता हूं कि तुम लोगों के लाइक वाइक भी देखने होते हैं। Let me refresh it. Oh my god, 296, क्या बात है। Thank you so much guys, आपका प्यार इसी प्रकार से बना रहे। बहुत बढ़िया। कोलम जो है बेटा, कोलम वो डिस्ट्रिक्ट है जहां पे आप देख पा रहे होंगे ये इंडिया का first constitution literate state district बन गया है इंडिया का। कहां पर है बेटा Kollam? Where is Kollam? Kollam कौन से स्टेट में आता है? कौन से स्टेट में आता है Kollam? Quickly guys and girls, आपको पता है लिटरेसी रेट के हिसाब से जो स्टेट सबसे बेहतरीन परफॉर्म कर रहा है वहीं से आपको कोलम देखने को मिलेगा। क्विकली बता दीजिए मुझे कि कोलम कौन से स्टेट के अंदर है। सभी बच्चे जोर लगा के बताएंगे एक साथ, एक साथ। काफी डेवलप कर रहे हैं, बिल्कुल कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? बिकॉज वहां पे लिटरेसी रेट बहुत बेहतरीन है। मैंने आपको बताया था कि अगर मैं बात करूं केरला की, तो केरला के अंदर टोटल फर्टिलिटी रेट जो है बेटा, दिस इज अमेजिंग, 1.8 है। क्यों? क्योंकि वहां लड़कियां पढ़ी लिखी हैं, right. So the correct answer is your Kerala. आगे बढ़ता हूं, what is the name of twenty first edition of naval exercise between India and France? India और फ्रांस के बीच में नेवल एक्सरसाइज जो हुई है उसका क्या नाम है भाई? क्या नाम है इसमें से? ये सभी नेवल एक्सरसाइज पता होनी चाहिए। अरे देखिए यार, आप ये रोशन पांडे जी देखिए यहाँ पे आप जो है ना, ये केरला स्टोरी वाला जो है ये, ये प्लीज ये मत कीजिए, हमका बड़ा धक्का लगेगा। क्यों? क्योंकि मेरी क्लास जो है वो कंट्रोवर्सी फ्री है, किसी प्रकार की कोई कंट्रोवर्सीज हम यहाँ पे नहीं करते हैं, वरना कंट्रोवर्सीज करें तो पता नहीं क्या ही कर देंगे हम यहाँ, क्योंकि हमारे पास तो करंट अफेयर है, अस्त्र शस्त्र ब्रह्मास्त्र, राइट। ब्रह्मास्त्र होता है करंट अफेयर। और आप बड़े जब लोग देखिए, आपकी जिंदगी में करंट अफेयर की एक और इंपॉर्टेंस है बेटा, आपके लिए सिर्फ ये एग्जाम के लिए ही इंपॉर्टेंट नहीं है। एग्जाम के बाद जब आप बड़े ऑफिसर बनेंगे, बड़े अधिकारी बनेंगे, तो आप बेसिकली, मैं जब आपको इसीलिए मैं कहता हूं जो सुबह मेरी 10 बजे क्लास होती है ना, इसको जब आप अटेंड करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि मेरा पर्सपेक्टिव आपको एक वेल बीइंग बनाने का भी, आपका एक पर्सपेक्टिव क्रिएट करना भी बहुत जरूरी है कि क्या चीजें जरूरी हैं, ठीक है। अरे साइकोलॉजिस्ट जी हैं, बगरंगी साहब, ये कह रहे हैं कि हमको केरला कर्नाटका में डिफरेंस जो है बड़ा कई बार, सर मेरा फोन में वॉइस नहीं आ रहा है, विदाउट वॉइस देख रहे हो। क्या बात कर रही हो अंजलि, मेरा वॉइस तुम नहीं देख रही हो? कोई ऐसा है जिसको मेरी वॉइस और नहीं जा रही है तो एक बार वो अपना यूट्यूब को बंद करे, फिर से चालू करे, लाइक का बटन दबाए और शुरू हो जाए मेरे साथ। चलिए बहुत बढ़िया। वरुणा एक्सरसाइज जो है वो कौन करता है बेटा? इंडिया और फ्रांस करता है। कुछ एक्सरसाइज और आएंगी, क्यों? क्योंकि एक्सरसाइज वही पूछूंगा जो एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है भैया। चलिए अगला सवाल से पहले ये रहा आपका वरुणा एक्सरसाइज, जो कि एक मैरीटाइम एक्सरसाइज है। क्या है? मैरीटाइम एक्सरसाइज है। चलिए अगला सवाल, इसरो ने शुक्रयान वन मिशन जो है ये प्लेनेट टू वीनस जाने वाला है, इसको शिफ्ट कर दिया गया है। पहले ये 2025 था, है ना, 2025 के अंदर जो है हम शुक्रयान वन करने वाले थे, लेकिन अब इसको शिफ्ट कर दिया गया है, आगे बढ़ा दिया गया है। चलिए।
जल्दी से बता दीजिए कि क्या करेक्ट आंसर होगा। अब इसको 2025 से बढ़ा के कहां ले गए हैं? चलिए अभी, ओहो हो हो, 2030 के अंदर और 31 के अंदर जो है बच्चा एकदम फंस गया है, है ना, फंस गया है एकदम से। चलिए बहुत बढ़िया, क्या बात है भाई, आंसर्स की इंटेंसिटी जो है बढ़ बढ़ के आ रही है, एकदम भर भर के, क्या बात है, मजा आ गया बेटा। करेक्ट आंसर 2031 है, अब तक बढ़ा दिया गया है। ये देखिए स्पेस की तरफ से न्यूज हमको मिली जहां पे Shukrayaan mission to planet Venus reportedly shifted to 2031। सन 2031 के अंदर जो है अब हम ये करने वाले हैं वीनस की स्टडी। हमारा चंद्रयान जो है वो ऑलरेडी जा चुका है, वो स्टडी कर दी हमने। अब हम जो है ऑलरेडी सूरज के लिए जो है हमारा, अ, मिशन ऑलरेडी, अ, डन है, जहां पे हम ऑर्बिट में हमारे जो है बेसिकली, अ, अगर हम उसको कहें तो लैग्रेंज के अंदर जो है उसको एस्टैब्लिश कर चुके हैं। और अब इसके बाद बहुत इंपॉर्टेंट आने वाला है गगनयान, गगनयान मिशन, ठीक है। चलिए आगे बढ़ता हूं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। What is the theme of World Economic Forum 2023? देखा ऐसे मैं क्यों बोलता हूं आपको थीम पढ़ लेना, क्यों बोलता हूं थीम पढ़ लेना, क्यों? क्योंकि मैं आज सारे क्वेश्चंस को उसी तरीके से पूछ रहा हूं ताकि अगली बार से जो बताऊं उससे तुम छोड़ ना दो, उसे छोड़ ना दो। बिल्कुल बिल्कुल। चलिए नहीं बेटा, इसमें 300 नहीं, इस वीडियो पे तो 1000 प्लस लाइक्स का टारगेट है, वो हम अगले संडे को पूरा करेंगे, वो अगले संडे को करेंगे बेटा। टारगेट बढ़, इतना इतना बड़ा वाला मेहनत की है, इसमें हम इतने कम लाइक्स में हम खुश थोड़ी हो जाएंगे, पॉसिबल ही नहीं है भैया। चलिए चलिए चलिए, बहुत बढ़िया। Cooperation in the fragmented world. देखिए आपको पता है पूरी दुनिया आज के टाइम पे बिल्कुल स्प्लिटेड है, अलग-अलग हो रखी है, बटी हुई है। इसके बीच में कॉपरेशन करना है, ये जो फ्रेगमेंटेड वर्ल्ड है इसको। और एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के बारे में बेटा, ये लॉन्च कब हुआ था? 1971 में। और जब ये फाउंड हुआ था तो इसका नाम क्या हुआ करता था? यूरोपियन मैनेजमेंट फोरम। क्या नाम था? यूरोपियन मैनेजमेंट फोरम। और 1987 तक इसका नाम क्या रहा है? यूरोपियन। और उसके बाद में इस नाम को बदल के हमने क्या रखा? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। और 2023 का थीम था cooperation in the fragmented world. ठीक है, एक और, एक और सर, एक बच्चे ने अनलाइक कर दिया, जिसने अनलाइक कर दिया उसका भी बहुत स्वागत है। देखिए मुझे, मुझे दोनों ही चीज चाहिए, मुझे लाइक्स भी चाहिए और डिसलाइक्स भी चाहिए। अगर आप मेरा, आप मेरा पढ़ाया हुआ और मेरा कंटेंट नहीं पसंद करते हैं तो डिसलाइक करने का आपके पास पूरा पूरा सपोर्ट है मेरा। प्लीज करिए, दिल खोल के करिए, अपना मत रखिएगा। क्यों? क्योंकि फ्रीडम ऑफ इंडिया के अंदर आप रहते हैं, डेमोक्रेटिक नेशन है, आपके पास अपना फंडामेंटल राइट है भैया। ठीक है, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि ये फाउंड किसने किया था बेटा? जर्मन इकोनॉमिस्ट है क्लॉस स्वाब्स। अब ये तीन सवाल यहां से बनते हैं और तीनों सवाल आपको पता होने चाहिए वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम से। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और सवाल अगला पूछते हैं। India first three X platform wind turbine generators WTG has been installed in which state? Quickly मैंने आपको कहा था एनर्जी के अंदर जो है, ठीक है, एनर्जी के अंदर जो है बेसिकली आपके पास में सिर्फ और सिर्फ हम जो है यू नो सोलर की तरफ ही नहीं रह सकते हैं, है ना। हमारे पास और भी ऑप्शंस हैं जिसके अंदर आपका बेसिकली विंड एनर्जी है, आपके अंदर आपके पास न्यूक्लियर एनर्जी है, और आपके साथ में अब तो गोबर धन योजना के द्वारा गोबर गैस है। इन सभी एनर्जीज को एक्सप्लोर करना बहुत जरूरी है, बहुत ज्यादा जरूरी है। लेट मी सी सर, ये तो इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे। अरे बेटा एक क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो इंपॉर्टेंट ना हो, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही लेकर आया हूं, और हल्का फुल्का सेशन नहीं है आज का भैया, मजाक थोड़ी करेंगे। जब आपको प्रॉमिस कर दिए भाई, जब आपको प्रॉमिस कर दिए कि भैया मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही कराएँगे, तो भैया मोस्ट इंपॉर्टेंट का भी मोस्ट इंपॉर्टेंट कराएँगे ना। चलिए बहुत बढ़िया। कर्नाटका के अंदर जो है बेटा रिसेंटली ये पावर प्लांट हमने अभी स्टैब्लिश किया है, जो कि थ्री एक्स प्लेटफॉर्म है विंड टर्बाइन जनरेटर्स का, जहाँ से विंड के द्वारा जो है एनर्जी को प्रोड्यूस किया जाएगा। और विंड एनर्जी के अंदर सबसे बड़ा स्टेक आज के टाइम इंडिया के अंदर जो है वो कौन ले रहे हैं, वो है अडानी पावर्स का इंडिया में। ठीक है बेटा, चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ता हूँ और अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा। Which of the following airport won the prestigious best sustainable greenfield airport award? देखिए बेस्ट सस्टेनेबल ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट, सवाल को पढ़िएगा पहले अच्छे से। सर मान मान कर रहा हूँ आपके गले लगा लूँ यार, मेरा भाई कितना मेहनत करते हो भाई, आपसे मिलना है भाई। रोहन पांडे जी, आप जब भी आपका मन करे आप हमें बुला लीजिएगा या हम आपसे मिलने आ जाएँगे। हमारा तो काम ही यही है कि दिल लगा के काम करिए, जान लगा के काम करिए, और जब रिजल्ट आए ना तो उन बच्चों की खुशी के अंदर शरीक होके अपनी मेहनत का जो फल है उस फल को जो है उसी तरीके से यू नो चखिए जैसे कि आपने जो है कुछ किया ही नहीं, सब उसी का काम था, आप ही का सब काम है बेटा। देखिए ये सवाल मैं जब आपको बोलता हूँ ना कि सवाल को पढ़िएगा, वो मैं इसलिए बोलता हूँ क्योंकि मैं तुम लोगों को एक एक तुम्हारी रग रग से वाकिफ हूँ। मुझे पता है कि तुम लोग कहाँ पे गड़बड़ करोगे, कौन से क्वेश्चन में तुम लोग सबसे ज्यादा गड़बड़ करोगे। अरे मेरी जान, मेरे प्यारे बच्चों, मैं तुम्हें जानता हूँ। तो जब भी मैं ये कह दूँ कि प्लीज क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िए, तब क्वेश्चन को सच में अच्छे से पढ़िए, वरना आंसर गलत हो जाएगा। करेक्ट आंसर है बेटा आपका गोवा का मनोहर इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है, इसे बेसिकली कहा गया है बेस्ट सस्टेनेबल ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट। क्या कहा गया है? बेस्ट सस्टेनेबल ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट। चलिए So correct answer is your Goa's airport wins best greenfield airport award. अगले सवाल की तरफ बढ़ता हूं, उससे पहले आपको बता दूं कि ये पीडीएफ कहां मिलेगी। बहुत सारा बच्चा पीडीएफ के लिए परेशान होता है। डीएनए बाय वीके कहां मिलेगी बच्चा? डीएनए बाय वीके। आज मेरा इतना गलत क्यों हो रहा है छाया जी? इसलिए हो रहा होगा, क्यों? क्योंकि आप शायद मेरे साथ कंटिन्यू नहीं कर रही हैं, क्योंकि मैंने आपको बहुत दिनों बाद यहां पे देखा है। अगर आप कंसिस्टेंट रहेंगी, कितने बच्चे हैं जो मेरे साथ कंसिस्टेंट हैं और उनका आज 80% से अबाउ जा रहा है स्कोर। और एक बात और बता दूं, ये एक भी क्वेश्चन मैंने जो है आपको करंट अफेयर के सेशंस में नहीं करवाया, ये मैंने आपको हमेशा इनडायरेक्टली करवाया है, हमेशा करंट अफेयर के न्यूज के साथ इनडायरेक्टली क्वेश्चंस कराया है, उसके बावजूद आपका स्कोर 80% अबाव है। ये है power of consistency my dear child Chhaya ji. ठीक है बेटे, चलिए आगे बता दूं, अगर आप तैयारी कर रहे हैं 3 इयर्स की या आप कर रहे हैं CLAT की, तो बेटा 1 मंथ एक्स्ट्रा आपको फ्री दे रहा है अनअकैडमी, और ये आपको सिर्फ मिल रहा है किस पे? विजय 5 कोड के ऊपर। जब आप खरीद रहे हो तो आपके पास में रेफरेंस कोड हो, उसको यूज करिए विजय 5 और जुड़ जाइए भैया। And this is golden opportunity guys and girls. आपके 15 मॉक टेस्ट का, बहुत दिनों से कह रहे थे कि सर सिर्फ MHCET और CUET का दिला दीजिए ना, तो MHCET CUET का हमारा ऑलरेडी रिलीज हो चुका है जीत के नाम से, ठीक है। और जीत को आप परचेज कर सकते हैं मात्र 3599 में। इस पे भी बड़ा डिस्काउंट पा जाएंगे अगर आप यूज करते हैं कोड विजय 5, ठीक है। चलिए, दिस इज योर अनअकैडमी का एक प्रेफरेंस। क्यों? बिकॉज आप यहां पे अपना हाथ खड़ा करके सवाल पूछ सकते हैं। किसी का कोई सवाल? Yes sir, I want to ask, you can ask. और साथ के साथ बेटा आप in class doubt solving picture click करके भी पूछ सकते हैं, ठीक है। आज मिल जाएगी सर पीडीएफ? हाँ बेटा, आज की पीडीएफ आज ही मिल जाएगी और अगले संडे की पीडीएफ अगले संडे मिल जाएगी। चलिए अगला सवाल, बड़ा बेहतरीन सवाल है। What is the name of fifth Kalvari class submarine inducted into Indian Navy? चलिए आपको मैं बता चुका हूं, एक तो प्रोजेक्ट 15 और कलावरी सबमरीन्स, इसके बारे में पता होना ही चाहिए, ठीक है भैया। सर क्लास की रिकैप्स चल रही है, माइंड में सब याद आ रहा है पुराने क्लासेस का, बस यही होना चाहिए। अरे जितना कुछ पढ़े हैं उसको एक नंबर से रिवीजन कर देंगे भाई, जबरदस्त तरीके से। चलिए क्विकली गर्ल्स एंड बॉयज, आज मेरे लड़के भी आगे रहेंगे क्योंकि मेरी क्लास के अंदर 90% लड़कियां हैं, सिर्फ 10% लड़के हैं। और ये 10% लड़कों से दरख्वास्त है कि आज लड़कियों को हरा के मानोगे भाई तुम लोग। एवरीबॉडी, आज लड़ाई हो जानी चाहिए भैया, आज जंग मैदान जो है वो हो जाना चाहिए, राइट। चलिए बहुत बढ़िया, जबरदस्त।
आईएनएस वजीर, आईएनएस वजीर जो है ये है आपके सामने आईएनएस वजीर, जिसको इंडक्ट किया गया है इंडियन नेवी के अंदर। और ये है बेटा हमारी, जो कि हमारे यहाँ पे खुद बनाई हुई स्कॉर्पियन मरीन सबमरीन्स जो है उसका एक बहुत इंटीग्रल पार्ट बना है and very very strong submarines बेटा। सबमरीन्स जो होती हैं बेसिकली ये अंडर वाटर जो है अटैक करने के लिए काम में ली जाती हैं, जैसे टॉर्पेडोज के द्वारा इसको यूज किया जाता है। जंग का आगाज हो चुका है। यस, कितने लोग हैं जो आज इस जंग के अंदर अपना खून पसीना ये जितना भी आपने बहाया था इतने दिन तैयारी करने में, उसका आज मजा लेने के लिए बैठ गए हैं कि आज तो हम जीत के ही मानेंगे। तो तैयार हो जाइए, आपकी स्क्रीन के ऊपर आ रहा है अगला सवाल, और यह सवाल तय करेगा कि लड़की आगे निकल पाई है या लड़का आगे निकल पाया है। ये मैं किसी प्रकार का डिस्क्रिमिनेशन नहीं, ये मैं कंपटीशन क्रिएट कर रहा हूं ताकि आपके अंदर एक आग रहे कि जीतूंगा तो मैं ही। सवाल ये रहा भाई, Which armed force started the Ops Alert exercise to enhance the security? कौन सी आर्म्ड फोर्स ने ये किया है? सर कंपटीशन हो ही रहा है, प्राइज में शूट आउट चाहिए। <laughs> इंडिपेंडेंट लाडो ने बोला है sir it is border security force. सम्यक आए हमारे सामने, क्या बात है। आर्यन, क्या बात है, बेहतरीन, जबरदस्त, क्या बात है। यहां पे हमारी लाडो जो है, लाडो जो है हमारी, वो पहले पे हैं और दूसरे नंबर पे हमारे सम्यक साहब हैं। बहुत नेक टू नेक था, बहुत नेक टू नेक था। मैं यहां पे दोनों को बराबर के नंबर देके और सेम पायदान पे खड़ा करता हूं, लड़की को भी लड़के को भी। लेकिन अगले सवाल के अंदर तो जो पहला आया वही पहला आया, क्योंकि यहां पे आपसे कुछ पूछा जा रहा था, उसके अचानक से सवाल आ गया। ठीक है भाई, लाडो मेल है। अरे लाडो बताइए जरा, आप लड़का हैं या लड़की हैं? क्विकली लाडो, लाडो बोलो, लाडो तुम लड़की हो या लड़का हो, जल्दी से बता दीजिए मुझे। क्या बात है भाई, क्या बात है। चलिए लाडो का जब तक जवाब आएगा तब तक हम बात कर लेते हैं कि हमारे जो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस हैं उन्होंने बेसिकली अभी ऑप्स अलर्ट के नाम से एक्सरसाइज की है। और ये एक्सरसाइज कहां है? लाडो ने कोई जवाब दिया? पढ़ ली। अरे लाडो, ला लाडली, अच्छा भैया लड़की है यार, कैसी बात कर रहे हो यार, है ना। चलिए खैर सर हमारा तो लड़की को बोलते हैं हमारे यहाँ तो, हाँ लाडो हमारे यहाँ तो लड़की को ही बोलते हैं, तभी मैंने लड़की का नाम लिया है यार। चलिए ठीक है, सो बेसिकली ये अब you know emergency service, emergency situations के अंदर जो है खुद को बिल्कुल एकदम तैयार रख पाए बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस हमारी, क्यों? क्योंकि you know जहां पे आर्मी यू नो बीएसएफ जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हमारी बॉर्डर सिक्योरिटीज के अंदर, ठीक है। तो इनका हमेशा तैयार रहना बहुत जरूरी है। सर थोड़ा लेट हो गया है सिस की एज के वीडियो, कोई बात नहीं भाई। करेक्ट आंसर आपका क्या है? बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस। अगला सवाल बड़ा बेहतरीन है, which state has received Subhash Chandra Bose आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2023 for the excellence in the disaster management? इसके बारे में गलती कर दिए तो भैया लड़ाई हो जाएगी। इंडिपेंडेंट लाडो का नाम है लाडली, तो करेक्ट तो भैया लाडली है। चलिए, मेहताब जी ने सबसे पहला दिया है जवाब और सपना गुप्ता जी ने दिया है दूसरा। क्या यह सही भी दिया है? भैया पहले देना जरूरी नहीं है, करेक्ट भी देना जरूरी है और सबसे पहले भी देना जरूरी है। यहां पे हमारे मेहताब जी सबसे क्विकली पहुंचे थे, सबसे पहले मेहताब जी ने यहां पे दिया। हमारा लड़का बिल्कुल जबरदस्त तरीके से 90% लड़कियों की ऑडियंस के अंदर सबसे पहले दिया है। जिया ने मेहताब से भी पहले दिया है, क्या बात कर रही है, हम देख नहीं पाए हैं भाई। जरा क्विकली जरा दिखा दीजिए मुझे, कोई है बच्चा जो चेक करके बता सके कि कौन है जिसने पहले दिया था? चीटिंग नहीं करेंगे, चीटिंग नहीं करेंगे। देखिए मैं हूं एम्पायर और मेरा डिसीजन लास्ट होगा भैया। क्या आप लोग सहमत हैं मेरे डिसीजन से? मेरा डिसीजन लास्ट होगा और यहां पे कोई भी आप इस तरीके से भी नहीं कर सकते हैं। जब मैंने डिसीजन दे दिया तो कोई वहां पे यूट्यूब पे बैठा बैठा यूं नहीं करेगा, क्योंकि मेरा डिसीजन लास्ट होगा, ठीक है। मेहताब ने दिया मतलब मेहताब ने दिया, हमारा लड़का सबसे पहला नंबर लेकर आया है, ठीक है। चलिए, सो करेक्ट आंसर जो कि आपका उड़ीसा है, उड़ीसा को यह अवार्ड मिला है, बहुत ही जबरदस्त, जो जी नहीं किसी प्रकार का कोई रिव्यू नहीं है, लाइव में आप यहां देख सकते हैं। चलिए सर, हम फर्स्ट हैं, हम फर्स्ट हैं। देखो ये लड़ाई शुरू हो जाएगा, इसीलिए हम कह रहे हैं कि हम, हम जो है आपके वकील भी हैं, जज भी हैं और हम आपके अंपायर भी हैं। चलिए अगला सवाल देख लेते हैं। Who has been named the women's emerging cricketer of the year 2022? Let me see, तैयार है क्या? Let me see. चलिए चलिए शाबाश, ये आया आंसर, आया आया राम कुमार जी का आंसर आया है। नहीं, राम कुमार जी के साथ सपना जी का भी आंसर आया है। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। सबसे पहले आया है हमारे पास में, सबसे पहले आंसर आया है हमारे पास में, हमारे पास आया है सबसे पहला आंसर शिफा जी का। शिफा जी का आंसर सबसे पहला है। यहां पे शिफा जीत गई है भाई, शिफा जी का आंसर सबसे पहला है। देखा हमारी लड़कियां, मारी छोरी कोई छोरा से कम है के?
एक सवाल आप लोगों को मौका दिया उन्होंने और दूसरे में लड़कियों ने हरा लिया और लड़कियाँ सबसे आगे निकल के आ गई हैं। बेटा सही आंसर रेणुका जी है। Correct answer for 2022 women's emerging cricketer जो है ऑफ द ईयर 2022 रेणुका सिंह जी को दिया गया था। पिक्चर से याद रख लीजिएगा, ये वो लड़की है, बड़ी जबरदस्त मीडियम पेसर है और विकेट लेने के बाद में इसका एक्साइटमेंट भी देखने लायक होता है। एक तो इनका और एक हमारी हरमनप्रीत कौर जी का, ये दो ऐसी खिलाड़ी हैं, एक हमारे विराट कोहली जी का, जो उनका ये स्टाइल है ना विकेट के बाद जबरदस्त है। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। My dear child, the monument Mitra scheme was transferred from the Ministry of Tourism to which ministry? देखिए पेचीदे सवाल है, लेकिन यही आपको बताएँगे। चलिए चलिए चलिए, मेहताब ने कहा है सर मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर। चलिए बहुत बढ़िया, और स्पीड स्पीड भैया मेहताब यहाँ पे। अरे शिफा, अरे मेरी बच्ची शिफा जो है, और हर बच्चे से कह देता हूँ, I am telling every child, don't get led by the over confidence. भावनाओं पे मत बह जाइएगा, अपने नर्व्स को एकदम स्ट्रांग रखिएगा, क्योंकि एग्जाम टाइम में भी यही होता है। तो इजी पीजी लेमन जूसी टाइप के क्वेश्चन होते हैं, वही सबसे ज्यादा गलत होते हैं। क्यों? क्योंकि हम एक्साइटमेंट में गलत कर देते हैं। आपके अंदर एक सेल्फ कंट्रोल होना जरूरी है और एक एक्यूरेसी होनी बहुत जरूरी है। अगर मेरे से सहमत हैं तो एक बार लव यू डाल दीजिए, और आपको करेक्ट आंसर के साथ बता देता हूँ कि हमारा लड़का मेहताब जो है वो जीता है। हमारा लड़का मेहताब जो है वो जीता है अब की बार भी। मतलब लड़कियों, तुम्हारा यहाँ पे रेशियो मेरी क्लास के अंदर मोस्टली रेशियो जो है वो 80% लड़कियाँ 20% लड़के होते हैं। आप सोचिए इतनी सारी लड़कियाँ हैं जो करंट अफेयर पढ़ना चाहते हैं। This is a tremendous guys and girls, correct है। चलिए, so the correct answer is your ministry of culture. Almost almost बच्चे का करेक्ट आंसर है। Correct answer is ministry of culture, जो कि मॉन्यूमेंट मित्रा स्कीम जो है, जो कि पहले मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म के पास में थी, अब ये मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के पास है। ठीक है, लड़का जीत गया, मारो लड़को जीत गए हो। How many crores have been allocated for the centrally sponsored vibrant village program? ये सवाल देखना है मुझे, ये पेचीदा सवाल है भाई, ये सवाल पेचीदा है। लेट मी सी कौन है जो सही करेक्ट आंसर देता है। Come on come on come on come on. Ayesha, Ayesha, Ayesha यहाँ पे आंसर दे गई हैं हमारे को आयशा जी। यहाँ पे हमको आंसर दिया है आयशा जी ने। साम्यक बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया कर रहे हो। और मैं आपको बता दूँ सर, मैं आपकी क्लास में कंसिस्टेंट रहती हूँ, मेरा स्कोर बहुत इंप्रूव हुआ है and I am really feeling confident. Thank you sir.
All thanks to you guys, क्योंकि आप लोगों ने सिर्फ मेरे पे भरोसा दिखाया है। जिस जिसने मुझ पे भरोसा दिखाया है, मैंने, मैं भरोसे का पक्का आदमी हूं भैया, ठीक है ना। और पूरा नाम याद रख लेना, विजेंद्र चौधरी हमारा नाम है और हम भरोसे के पक्के आदमी हैं, ठीक है। हम सलाह नहीं देते हैं, हम तो साथ निभाने वालों में से हैं। आज आप लोगों को ये रील जो है मेरी इंस्टाग्राम पे देखने को मिल जाएगी। चलिए बहुत बढ़िया। 48 करोड़ रुपीस जो है, 48,000 करोड़ रुपीस जो है वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम को दिया गया है, जहां पे हम हमारे विलेजेस को जो है डेवलप करना कर रहे हैं, ठीक है। चलिए अगला सवाल बहुत ही बेहतरीन। In which state India Uzbekistan biennial military training exercise Dustlik 2023 was organised? Let me see, let me see, let me see. अरे नहीं भाई सोनिया जी गलत है, ऐसे मोटिवेशन ऐसे नहीं कर सकते हैं आप। ए और सी दो सवाल कैसे जवाब दे देंगे? चलिए चलिए, फूड बाइट, फूड बाइट जो है हमारा, फूड बाइट जो है वो जरा एक बार लिख दे कि बेटा फूड बाइट एक बार ये लिख दे कि बेटा आपका नाम क्या है। भैया फूड बाइट तो ऐसा लग रहा है जैसे किसी ने बटका भर लिया खाने के, तो समझ नहीं पाया हूं कि आपका सही नाम क्या है। सर आज पहली बार 326 लाइक दिखा है लाइव क्लास के अंदर ही। अरे वाह भाई, जरा देखें तो कितना लाइक हुआ है। अच्छा दिल लगा के लाइक किए हैं आज तो बच्चे भाई। How many of you have liked it यार? If you like my session then only like it. There is no provision of asking for the like. Like पसंद आए आपको मेरा सेशन तो ही लाइक कीजिए, वरना लाइक करने की जरूरत नहीं है। चलिए, अच्छा लड़की जीत गई क्या फूड बाइट? सर वैशाली नाम है। ओहो, पहले तो इन्होंने नाम इतना जबरदस्त रखा फूड बाइट, और फिर अपना नाम इन्होंने इतना जबरदस्त तरीके से लिख दिया वैशाली। अरे भैया हम कंफ्यूज कर दे रहे हो बार बार यार। करेक्ट आंसर आपका बेटा उत्तराखंड। क्या है बच्चे? करेक्ट आंसर आपका है उत्तराखंड के अंदर। 100% वैष्णवी जी का ताला लगा दीजिए, ये ताला लगा दिया करेक्ट आंसर पे। अगला सवाल, बेहतरीन सवाल आपके सामने ये रहा। Who has become India's 80th grandmaster in the chess? फिर सवाल आपको फंसाएगा, ये सवाल फिर फंसाएगा और फंसेगा नहीं मेरा बच्चा, पहले ही बोल रहा हूं भाई। चलिए, हु हैज बिकम, चलिए let me see how many of you give the correct answer. यहां पे, यहां पे, यहां पे, यहां पे, यहां पे सपना जीत गई है। गाइस एंड गर्ल्स एक ताली बजा दीजिएगा करेक्ट आंसर देने के बाद। सभी से रिक्वेस्ट है, सभी से रिक्वेस्ट है कि एक बार ताली बजा दीजिएगा। क्यों? क्यों? क्योंकि ये कंप्लीट 1 ईयर का करंट अफेयर है भाई साहब, मजाक नहीं है इसमें करेक्ट होना। मैं तो बहुत कम करेक्ट रेशियो सोच के आया था कि आप लोग जो है, आप लोग जो है वो बहुत कम करेक्ट आंसर देंगे, लेकिन आपका रेशियो तो बड़ा बेहतरीन जा रहा है भाई, जबरदस्त जा रहा है।
सर मैंने बताया हूं पहले, नहीं नहीं नहीं, no cheating, no cheating. Correct answer है हमारे विघ्नेश एनआर। आप देख पाए तो करेक्ट आंसर क्या होगा आपका? विघ्नेश एनआर जो है ये बने हैं हमारे eightieth grand master. Eighty fourth grand master कौन है भैया? एटी फोर्थ ग्रैंड मास्टर कौन है? क्विकली बता दीजिए, who is the eighty fourth grand master? Quickly girls and guys, चलिए शाबाश, एकदम तुरंत जवाब दे दीजिए कि एटी फोर्थ ग्रैंड मास्टर कौन है। चलिए चलिए क्विकली, अरे एटी फोर्थ पूछ रहे हैं भैया। बहुत बढ़िया वंदना जी, बहुत बढ़िया प्रगनंदा जी, वेरी गुड, बहुत शानदार, जानदार, जबरदस्त। अगला सवाल स्क्रीन के ऊपर ये रहा, Which film has been selected as the film of the year at the Dada Saheb Phalke International Film Festival 2023? कौन सी फिल्म को सेलेक्ट किया गया है? क्विकली, यहां पे सुशांता जी ने कहा है ए, बहुत बढ़िया। Let me see, let me see, सबसे ऊपर कौन आया है? सबसे ऊपर आए हैं हमारे पास में रितेश। यहां पे रितेश जी जो हैं वो सबसे बेहतरीन तरीके से बोले सर कंटारा नहीं है, सर गंगूबाई काठियावाड़ी भी नहीं है, और सर कश्मीर फाइल्स भी नहीं है, सर मैं तो आरआर के साथ हूं। अरे आरआर के साथ हूं, बहुत बढ़िया, जबरदस्त। यार आज जोश अलग आ रहा है यार। हालांकि मैंने सुबह से कुछ नहीं खाया है, सिर्फ दो बिस्किट और चाय पी है, उसके बावजूद जो है ना इतना ताकत आ रहा है ना तुम लोगों के साथ में, कह नहीं सकते हैं भैया, बता नहीं सकते हैं, जबरदस्त पावर आ रहा है हमारे अंदर। Correct answer is your C. छाप लीजिएगा दिमाग के अंदर, छाप लीजिएगा। करेक्ट आंसर क्या है? Dada Saheb Phalke International Film Festival Award 2023 for the film of the year मिला है आर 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 को बेटा, आर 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 को। चलिए आगे बढ़ता हूं अगले सवाल की तरफ। Which former IAS officer has been appointed as the CEO of NITI Aayog? चलिए भैया, चलिए चलिए। सर मैं भी नहीं खाया, बस खाना पका के बैठी हूं। <laughs> अरे बाबा रे बाबा, अब तो फेफड़े चिल्ला रहे हैं, बोले मत रो मेरे पेट, चुप हो जा, हुआ सो हुआ।
अब नहीं खा सकते भैया, क्लास स्टार्ट हो गया है, अपने पास रखिए अपना खाना। चलिए भैया, चलिए, कम ऑन कम ऑन, बहुत बढ़िया। बीवीआर सुब्रमण्यम साहब जो हैं ये हैं हमारे सीईओ ऑफ नीति आयोग। ठीक है बेटा, चेयरमैन कौन है? चेयरमैन कौन है नीति आयोग के? चेयरमैन कौन है? चेयरमैन कौन है नीति आयोग के? क्विकली बता दीजिए भैया। हाँ, अब की बार मैं देखा नहीं हूं, इस सवाल को हम एकदम से कैंसिल कर देते हैं, किसी का भी नहीं मानूँगा कौन जीता है। अब की बार तुम बताए, जिस बार मैंने नहीं देखा उस बार तुमने बताया है ना, है ना भाई? हाँ बहुत बढ़िया। मोदी जी जो हमारे प्रधानमंत्री होते हैं। सर आप रूठे हुए हैं क्या अपने घर पे? नहीं नहीं, रूठे हुए नहीं है, हमें समय पे आज नाश्ता नहीं दिया गया, इसके लिए क्लास के बाद जो है क्लास उनकी भी ली जाएगी। हाँ, किसी को नहीं छोड़ेगा, सबका बदला लेगा फैजलवा। चलिए बहुत बढ़िया, बेहतरीन, करेक्ट आंसर आपका बीवीआर सुब्रमण्यम जी, और चेयरमैन है हमारे ex officio, ex officio prime minister Narendra Modi ji. कौन है? Prime minister Narendra Modi ji. अगला सवाल बेटा, in which city does PM Modi inaugurate the 108th Indian Science Congress? कहां पे इनॉग्रेट किया गया था? चलिए, अरे पांडे साहब हम आपको कैसे नहीं देखे हैं यार, हम आपको देखे हैं। अरे भाभी जी हैं वो तुम्हारी भाई। चलिए चलिए, शाबाश। नहीं यार ऐसे तो मत करो यार, इतने सवाल, इतने आसान सवाल का मेहताब आप जवाब गलत दे रहे हो यार बेटा। मैंने यहां पे लिखा है 108। देखिए जब नई साल शुरुआत होती है, जब भी हमारा न्यू ईयर आता है, न्यू ईयर का सबसे पहला काम क्या होता है भारत के प्रधानमंत्री जी का? सबसे पहला जो उनके कैलेंडर के अंदर काम होता है वो होता है क्या? दैट इज बेसिकली हमारा जो इंडियन साइंस कांग्रेस होता है, इसको संबोधित करने का काम सबसे पहला होता है। ठीक है, सबसे पहला काम। ठीक है, और ये अब की बार कहां किया गया है? नागपुर में किया गया है। करेक्ट आंसर हुआ क्या हुआ? नागपुर हुआ बच्चा। क्या हुआ? नागपुर हुआ। देखिए रोहन पांडे जी ने नागपुर की जगह नाग लिख दिया है, इतना इनोवेटिव होने की जरूरत नहीं है भैया। ठीक है, करेक्ट आंसर। थीम याद रख लीजिएगा, science and technology for sustainable development with women empowerment, बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। कहां पर हुआ है बेटा? राष्ट्रसंत तुकाडोजी महाराज नागपुर यूनिवर्सिटी महाराष्ट्र के अंदर। कब किया गया? थर्ड ऑफ जनवरी को वर्चुअली जो है हमारे प्रधानमंत्री जी ने जो है इसको स्टार्ट किया था। चलिए अगला सवाल आपके सामने ये रहा, military exercise Dharma Guardian will be conducted between India and which country? Dharma Guardian किसके बीच में है? चलिए चलिए, विधि नाग, यस, अंजलि हंस रही हैं। अमरजीत सिंह साहब सबसे पहले हैं इस सवाल में, सबसे पहले हैं अमरजीत सिंह साहब। अमरजीत सिंह साहब जो हैं वो हमारे फर्स्ट नंबर के होल्डर हैं, फर्स्ट नंबर, एक नंबर पे आए हैं अमरजीत सिंह साहब। चलिए भाई, क्या हम इस नंबर को 200 पार ले जा सकते हैं? अगर 200 पार ले गए तो 100 क्वेश्चन करेंगे, 200 पार नहीं गए तो 50 में ही हमारा हिम्मत रुक जाएगा। यहाँ पे नंबर दिखता है तो हमको ताकत मिलता है भाई, हम सच बता रहे हैं। तो अगर बढ़ाएंगे नंबर तो बढ़ जाएंगे, तो हम भी रुक जाएंगे, वरना 50 के बाद टिक जाएंगे। <laughs> चलिए बहुत बढ़िया। तो धर्मा गार्डियन बेटा हमारा किया जाता है इंडिया और जापान के बीच में। कौन कौन करता है धर्मा गार्डियंस? सर पहले मैंने दिया, नहीं भैया देखिए गलत, चीटिंग नहीं। सर मैं तो चला वापस, आप मेरे सवाल नहीं देखे, नाराज हूं आपसे। <laughs> मैंने रोहन जी आपको बिल्कुल देखा है, मैं आपसे मिला हूं, आप बड़े ही बेहतरीन आ, कलाकार आदमी हैं, पढ़ाने में भी आप बड़े ज़बरदस्त आदमी हैं और एक नंबर के वक्ता हैं, आप बहुत ज़ोरदार बोलते हैं, आपकी आवाज़ में भी बड़ा दम है। हालांकि मुझे ऐसा लगता है कि आपसे बेहतर मेरी आवाज़ है। <laughs> खैर एनीवेज, करेक्ट आंसर है आपका बेटा, that is joint military exercise होती है इंडिया और जापान की, जिसको कहते हैं धर्मा गार्डियन जी। सर लाइट नहीं गई होती तो 200 प्लस था आज। अरे 200 प्लस तो कोई बात नहीं यार। चलिए अगले सवाल की तरफ आते हैं। PM Modi inaugurated India's biggest aero show Aero India 2023, what is the theme? चलिए, अरे मेरा आंसर देख लो। अरे सर आपका क्या लिखे हैं यार, एक बार आप डालिए ना यार वापस से रोहन जी। रोहन जी जरा एक बार फिर से लिखिए यार, आप कहीं दूर दूर तक नहीं दिख रहे हमको यार। कहीं आपका यूट्यूब तो नहीं खा गया है कुछ लिखा है जो आपने? नहीं भाई रोहन जी, आपको जरा कृपा करनी होगी हम पे और वापस से डालना पड़ेगा आपको। जल्दी से एक बार वापस से डाल दीजिए जरा, आपका क्या ऑप्शन था, क्या आप पूछना चाह रहे थे? अगली बार दिखाएगा ना सर जी? हाँ अगली बार क्या दिखेगा वो पता नहीं, अभी एक बार आप वापस से डाल दीजिए। चलिए बहुत बेहतरीन। The runway to the billion opportunities, ये हमारा अब की बार का थीम था और वो किसमें था? That is aero show. ये बेटा कहाँ किया गया? ये बैंगलोर के अंदर यलंका है, बैंगलोर में यलंका है। जब आप एनएलएसआईयू बैंगलोर जाएंगे, अगली बार आप देख लेना भाई, बिल्कुल अगली बार देख लेंगे अपना वापस से, अगर क्वेश्चन लिख देंगे आंसर लिख देंगे तो मजा आ जाएगा, ठीक है।
सो ये कहां पर है बेटा? ये यलंका के अंदर हमारा एयरफोर्स स्टेशन है, वहां पे इसको कंडक्ट किया गया था। कब? फरवरी 13 2023 के अंदर। एंड हमारा थीम था that is the runway to the billion opportunities. चलिए अगले सवाल की तरफ आता हूं और अगला सवाल आपके सामने ये रहा। Next question, India has signed an MOU with which country to introduce 12 cheetahs annually? किसके साथ? चलिए सिर्फ जल्दी से आंसर भेजते हैं, हमसे भी पहले लोगों के कैसे आ जाते हैं। <laughs> देखिए पहला तो होता है क्विकनेस और कुछ को आदत भी हो गया है। अरे वाह वाह वाह, रोहन पांडे जी बिल्कुल करेक्ट बोले हैं आप। नागपुर में हुआ 108वां साइंस कांग्रेस, बिल्कुल करेक्ट बोले हैं, कहीं एक पैसे का गलती आप नहीं किए हैं। जबरदस्त बोले हैं भाई, जबरदस्त बोले हैं, क्या बात है। एक लाइन से जो है हमारा बच्चा सी पे अटक गया है, सी पे अटक गया है। हमने एमओयू किसके साथ साइन किया है मेरे बच्चा, मेरे लाल, मेरे प्यारे? हमने साउथ अफ्रीका के साथ में साइन किया है बेटा। हमने 12 चीताज इंट्रोड्यूस करने के लिए एनुअली साउथ अफ्रीका के साथ में किया है। अभी हमने नामीबिया के साथ तो मंगाया है, राइट। हमारा एमओयू साउथ अफ्रीका के साथ में साइन हुआ है। करेक्ट आंसर आपका क्या होगा? South Africa. चलिए, according to the IMF World Economic Outlook report, what is India's growth rate in 2023? 2023 में क्या ग्रोथ रेट होने वाली है? Let me सी। यार मैंने अब की बार देखा नहीं था, यहां तो मेरे को दिख गए हैं अमरजीत सिंह जी सबसे पहले आए हैं। अमरजीत सिंह जी इस सवाल के अंदर सबसे पहले पहुंचे थे। चलिए, लेकिन मुझे करेक्ट आंसर देखने दीजिए, करेक्ट किसने दिया है? Let me see the correct answer. Sonu Sultania ji ने जो है मुझे यहां पे करेक्ट आंसर पहुंचाया है, सोनू सुल्तानिया जी ने। बहुत बढ़िया, वेरी गुड भाई। अमरजीत सिंह साहब ने गलत आंसर दिया था, करेक्ट आंसर उन्होंने नहीं दिया था। सोनू सुल्तानिया जी ने सबसे पहले करेक्ट आंसर दिया है और उनके लिए जरा एक ताली बजा दीजिए भाई सारे। आज हम जो है क्लैपिंग करवाएंगे हर विनर के लिए। अब, अब हर विनर के लिए जो है क्लैपिंग होगी, ठीक है। फंसी लगने, हाँ सर मैं चला फंसाई लगने। चलिए ठीक है भैया, करेक्ट आंसर है आपका 6.1% जो है वो वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक ने जो है रिपोर्ट दिया है कि इंडिया की ग्रोथ रेट जो है यहां पे रहेगी। हालांकि हमारी ग्रोथ रेट हमने एक्सपेक्ट की है, हमने जो एक्सपेक्ट की है दैट इज बेसिकली 7%, लेकिन अभी वर्ल्ड इकोनॉमिक ग्रोथ मैंने कहा था कि रियल जीडीपी में थोड़ा सा फर्क होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। According to budget 2023, how much capital has been allocated to Indian Railway? देखिए इंडियन रेलवे अब की बात 3 नंबर पे रहा था। सबसे पहला कौन सा था? डिफेंस। सबसे ज्यादा पैसा डिफेंस को दिया गया। दूसरा किसको दिया गया? रोड एंड ट्रांसपोर्ट को। और तीसरा था हमारा रेलवे, तीसरा था हमारा रेलवे। चलिए भैया क्या बात है, ये तो जो बच्चा मेरे साथ पेड़ वाला बच्चा है वो तो गलती नहीं कर सकता, एक बच्चा गलती नहीं कर सकता है, एक बच्चा। चलिए चलिए चलिए, बहुत बढ़िया। 2.4 लाख करोड़ रुपीस अलोकेट किया गया है हमारे रेलवे को अब की बार। कितना किया गया है? 2.4 लाख करोड़ रुपीस रेलवे को अलोकेट किया गया है इस साल के बजट के अंदर। ठीक है बेटा, बजट 2023 जो है मैं पेड बैच के अंदर ऑलरेडी पूरा पढ़ा चुका हूं जबरदस्त तरीके से। चलिए अगला सवाल इसी से रिला हुआ है, how much allocation has been made for the ministry of defence. Defence के लिए कितना दिया गया था? डिफेंस के लिए, डिफेंस के लिए कितना दिया गया है? टॉप पे डिफेंस था। चलिए डिफेंस के लिए कितना दिया गया है? बहुत बढ़िया बेटा, 5.94 लाख करोड़ रुपीस। जितने बच्चे सी के साथ चिपके हैं इसे कहते हैं यादाश्त, revision, revive and retrieve your answers with me on my session. ऐसे सवाल के जवाब आप देंगे तब जो है मेरी भूख अपने आप मर जाती है। जितनी मुश्किलों से पूरा सेशन बनाने में जो टाइम लगता है वो सब कुछ बेहतरीन तरीके से जो है यहां पे एकदम ताकत मिल जाती है जब आप इस तरीके से करेक्ट आंसर्स देते हैं। करेक्ट आंसर है आपका C is your correct answer. चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been rewarded with the lifetime achievement award by India UK Achievement Honors? किसको दिया गया है ये अवार्ड? बड़ा ही सवाल है, बड़ा ही सिंपल। सर ये JMI BLLB के लिए है ना? आ, रिमशा जी मैं आपको बता दूं बेटा ये किस किस के लिए है, आप सभी के लिए डिस्क्लेमर है, मैं लिख देता हूं, यहां पे लिख देता हूं। ये बेटा हर CUET के लिए है, MHCET के लिए है, JMI के लिए है, AMU के लिए है, PALLB के लिए है, CLAT के लिए है, AILET के लिए है, यूपीएससी के लिए है, एसएससी के लिए है और क्लर्क के लिए है, पीओ के लिए है, एसओ के लिए है, और भी कोई एग्जाम रह गया हो तो वो सब डाल दीजिए। बेटा ये करंट अफेयर है, प्लीज समझिए, करंट अफेयर हर एग्जामिनेशंस के लिए इंपॉर्टेंट होता है, सभी एग्जामिनेशंस के लिए करंट अफेयर इंपॉर्टेंट होता है। और जितना मैं कराऊंगा ना, ये one of the most important current affair होगा। बिल्कुल आप दावे के साथ कह रहा हूं, यूपीएससी वाले बच्चे के लिए तो भगवान है।
और इनके लिए ये परमात्मा का काम करने वाला है, ये पूरा का पूरा सेशन। सो जो बच्चा किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहा हो, करंट अफेयर जो है उसके लिए सेम होना है। हाँ, जहां पे बात आती है स्टैटिक जीके, वहां पे चीजें बदल जाती हैं, वहां पे चीजें बदल जाती हैं, ठीक है। ओके, चलिए, बहुत बढ़िया, करेक्ट आंसर आपके हैं हमारे एक्स प्रधानमंत्री जी श्री डॉक्टर मनमोहन सिंह जी। सर आपने इलाका है चौधरी जी का, इलाका है, ये अपना इलाका है चौधरी जी का। हाँ जी बिल्कुल, ये अपना इलाका है, यहां पे किसी और को घुसने भी नहीं दे सकते हैं हम, और किसी ने घुसने का कोशिश किया तो खचर खचर। चलिए अगला सवाल, Which union ministry implements the Pradhan Mantri Kaushal Vikas Yojana scheme? Pradhan Mantri Kaushal Vikas, skill development. आपको मैं जब बजट पढ़ा रहा था तब भी मैंने इसके बारे में पढ़ाया था कि भैया कौशल विकास योजना जो है हमारे बजट 2023 के अंदर रिलीज की गई थी कि सभी को जो है, अरे <laughs> अरे भैया हिंट दे दिए, हिंट दे दिए और तुम लोग पकड़ भी लिए। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, बहुत बढ़िया, जबरदस्त, जानदार। इतना तो समझदार हमारा लड़का लोग है, हैं? हमारा लड़का लोग लड़की लोग इतना समझदार तो है। रिमशा जी, ये क्लास जो है डेली सुबह 10 बजे होती है और शाम को 7 बजे होती है। आप अपने टाइम टेबल के अंदर कसम खा लें कि ये दो क्लास नहीं छोड़ेंगी, बाकी जी के, जी एस और सी ए ये आप मुझ पे छोड़ दीजिए, आपको उत्तीर्ण नंबर दिलाने की गारंटी हमारी है। चलिए भैया, सो द करेक्ट आंसर है आपका B, that is your skill development. अगले सवाल की तरफ बढ़ता हूं। Which union ministry along with the Ministry of Social Justice and Empowerment implements the Namaste scheme? देखिए हर चीज मैंने कहा था इस सेशन में होगा, एक एक चीज इस सेशन में होगा, एक एक चीज, ठीक है। पर सर विकास से तो, विकास से है तो रूलर नहीं होगा, रूलर ही होगा। समझा नहीं यार, क्या कहना चाह रहे हो यार, I didn't get you guys. चलिए जबरदस्त भैया, जबरदस्त, बहुत बढ़िया। तो ministry of housing and urban affairs, देखिए हर आदमी के घर पे जो है घर होना बहुत जरूरी है और हम ये चाहते हैं नमस्ते स्कीम के द्वारा जो है अफोर्डेबल हाउसेस सबको कराए जाए, ठीक है, अफोर्डेबल हाउसेस सब तक पहुंचने चाहिए, ठीक है। अगला सवाल उस हर बच्चे के लिए है जो बच्चा मेरे साथ लगातार जुड़ा हुआ है। इस सवाल को गलत नहीं करेंगे। सर मेरी कुछ बैकलॉग क्लासेस हैं, आपकी कैसे करें? बेटा मेरी मैराथन को आप जो है बिल्कुल एकदम गांठ बांध लीजिए, मैराथन मत छोड़ देना, काम हो जाएगा, काम हो जाएगा, तथास्तु। तैयार रहिए, तैयार रहिए। सर नाम लो सर टॉप वालों का, अब की बार टॉप वाले का नाम लेंगे भैया।
अब की बार टॉप वाले का नाम लेंगे। तैयार है? अगर तैयार है तो एक फायर का बटन दबा दीजिए सभी। 178 बच्चा है, 178 बच्चा है, कम से कम 250 फायर जो है मुझे यहाँ दिखनी चाहिए, एकदम से धड़ाम से फायर आ जानी चाहिए कमेंट बॉक्स के अंदर। इसके बाद अगला सवाल लेकर आ रहा हूँ और इस सवाल के अंदर मैं टॉपर का नाम चीख चीख के चिल्ला चिल्ला के स्क्रीन पर लिख के बताऊँगा कि टॉपर ये है। तैयार है? जरा देख लूँ कितना बच्चा तैयार है। तैयार है? क्या बात है बेटा। चौधरी अर्पित जी, अभी यूपी पुलिस का एग्जाम हुआ था, यूपी पुलिस के एग्जामिनेशन का पेपर जो हुआ है उस पेपर के अंदर पूरा पेपर का करंट अफेयर हमारा वीडियो से आ गया है। अगर आप नहीं मानते हैं तो जिन्होंने दिया है, आशीष जी ने पेपर दिया है, जरा आशीष जांगिड़ जी बताएँगे आपको कि यूपी पुलिस वालों के लिए कितना इंपॉर्टेंट है हमारा सेशन। चलिए अब आग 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 लग चुकी है, सवाल आपके सामने है, क्वेश्चन आपके सामने है, ये रहा। India has ranked dash among 55 leading global economies on the international IP index released by the US Chambers of the Commerce. Let me see. Let me see. Let me see. Let me see who gives correct answer. That is C. Sania, Sania Siddiqui. Sania Siddiqui, जिन्होंने मुझे करेक्ट आंसर बता दिया है भाई। और करेक्ट आंसर इन्होंने क्या दिया है? इन्होंने सी आंसर दिया। क्या यह सही है? क्या ये मेरे बच्चा लोगन सही है? क्या ये करेक्ट आंसर है? बताइए। हमारे अमरजीत सिंह साहब रह गए हैं, वो रह गए भाई, कुछ पलकों से रह गए। उन्होंने एक पलक झपकी, उतने में हमारी सना सिद्दीकी जी ने टिप दिया आंसर तुरंत से करेक्ट है। सीमा कुमारी जी ने और गौरव जी ने मुझे कह दिया है कि सर वो करेक्ट है। सर मेरा मोबाइल बहुत हैंग हो रहा है। अरे मोबाइल को स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लो भाई। अरे आज कंपटीशन बड़ा जोरदार है यार, हारना नहीं है, हारना नहीं है। करेक्ट आंसर है आपका 40 सेकेंड, ऑलमोस्ट बच्चे का करेक्ट आंसर है। सना सिद्दीकी जी के लिए जोरदार दिल लगा के ताली दे दीजिए उन्हें, ताकि सना सिद्दीकी जी जो हैं वो थोड़ी मोटिवेटेड हो। हर बच्चा मोटिवेटेड होना चाहिए। एक नीचे रह गया सर, मैं एक नीचे रह गया। अरे नीचे रह गया मतलब इतना गलत नहीं कहिए यार, नीचे रह गया ये कहिए यार। रोहन पांडे जी मैं एक नीचे रह गया ऐसे मत कहिए यार, नीचे रह गया, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। सो करेक्ट आंसर आपका 40 सेकंड। क्या है करेक्ट आंसर आपका? 40 सेकंड। चलिए अगला सवाल, तैयार हो जाइएगा, हँसी मजाक बंद। और अगला सवाल, यस रोहन पांडे जी नीचे रह गए, एक क्वेश्चन नीचे रह गए, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, यह सवाल एक भी गलत नहीं होगा, ठीक है।
सर सनाया है मेरा नेम, क्या बात है। सान्या, सान्या जी सॉरी यार, सॉरी सान्या जी, मेरी बेटी का नाम भी सनाया है तो मैं थोड़ा सा वहां से बह गया, बह गया, बह गया, सॉरी है, तैयार रहिए। नेक्स्ट सवाल ये रहा, come on let me see. The question is which player has won the best men's footballer award of FIFA World Cup 2023? चलिए कम ऑन। अरे ले गई, ले गई, ले गई, ले गई, लड़की ले गई, ये वाले सवाल का भी अवार्ड लड़की ले गई, ले गई, लड़की ले गई भाई। अनुभूति जी, यहां नाम लिख रहा हूं शख्स का जिन्होंने सबसे पहले मुझे सबसे सही करेक्ट आंसर पकड़ा दिया है। अनुभूति जी जो है वो ले गई अब की बार का अवार्ड। ये सवाल का सही जवाब अनुभूति जी ने दिया है। किसने दिया है? अनुभूति जी ने दिया है। जोरदार तालियां दे दीजिए जरा उनके लिए। वेरी गुड बेटा Anubhuti, very good, correct answer है आपका लियोनेल मेसी साहब। कौन भूल सकता है इस शख्स को, कौन भूल सक सकता है? लेकिन एक चीज यहां से और समझ लीजिएगा, ये कहां से बिलोंग करते हैं बेटा? अर्जेंटीना से। कहां से? अर्जेंटीना से। और अर्जेंटीना के अंदर अभी बहुत बड़ा इकोनॉमिक क्राइसिस है। क्या है बेटा? बहुत बड़ा इकोनॉमिक क्राइसिस है। लगभग 54% पॉपुलेशन जो है वो पॉवर्टी लाइन के अंडर आ चुकी है। कहां आ चुकी है? पॉवर्टी लाइन के अंडर आ चुकी है। अर्जेंटीना से रिलेटेड सवाल अब की बार बनता हुआ मुझे दिख रहा है। ठीक है, ओके, चलिए अगला सवाल, अगला सवाल। Who won women single title in national badminton championship? चलिए चलिए, let me see, let me see कितना बच्चा करेक्ट देता है। चलिए चलिए, let me see correct answer कितनों का आता है। अरे बाबा, अरे तन्वी, तन्वी मेरे साथ यहां पे जुड़ी है। तन्वी, तन्वी जो है वो मेरे साथ यहां जुड़ी है। जरा मैं देख लूं और कोई बच्चा है? नहीं नहीं, अह, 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 करेक्ट तो तन्वी जी हाँ, सबसे ऊपर तन्वी है। गाइस एंड गर्ल्स सबसे पहला आंसर। अरे भाई क्या कर रहे हो यार लड़कों, नहीं हो रहा तुमसे। जीतना है यार, एक तो जीत जाओ, एक मेरे लिए नहीं जीत सकते क्या तुम मेरे लिए? चलिए सर जी आपकी बेटियां हैं, किसी से कम थोड़ी ना है यार, मानना पड़ेगा यार, मानना पड़ेगा, हमारी बेटियां बेटों से बिल्कुल भी कतई कम ना है यार, बिल्कुल जहर एकदम जबरदस्त। नहीं ना सर, बहुत बढ़िया। ऑलमोस्ट बच्चे का यहाँ पे आंसर जो है मेरे पास बड़ा ही क्विकली आया है एंड करेक्ट आंसर जो है आपका क्या दिया है इन्होंने, हमें दिया है इन्होंने अनुपमा उपाध्याय जी। ये है अनुपमा उपाध्याय जी जिन्होंने नेशनल बैडमिंटन चैंपियनशिप जीती है। नेशनल बैडमिंटन। सर मैं छोरियों को जीतने दूंगा, सर हमारी छोरियों को जीतने दो। अच्छा अंगूर खट्टे हैं, समझ रहा हूं बेटा, You are biased. Yes I am biased because because I am biased. चलिए चलिए, रोहन जी कह रहे हैं sir you are so biased. Rohan ji यार आप तो धोखा किए हैं यार हमारे साथ। चलिए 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 अगले सवाल की तरफ आते हैं, तैयार रहिएगा। इस सवाल में दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। दूध का दूध पानी का पानी। रोहन पांडे जी का आंसर मैं सबसे पहले देखूँगा कि वो क्या देते हैं। रोहन पांडे जी तैयार हैं और उनके साथ मैं बायस नहीं हो सकता। आपकी स्क्रीन के ऊपर सामने सवाल आ रहा है, ये रहा, ये रहा आपके सामने सवाल, ये रहा। अच्छा सॉरी सॉरी, सवाल आपके सामने रहा। Exercise Dustling 2023 was organised between India and which country? Dustling, Dustling किसके बीच में हुआ है भैया? अरे वाह भैया, अरे भैया लड़का आ गया, अरे लड़का आ गया, अरे लड़का आ गया, प्रशांत जी। भैया नाम लिख दे रहा हूँ लड़के का, इसे कहते हैं एकदम दिल पे ले लेना, इसे कहते हैं दिल पे ले लेना। रोहन जी रह गए आप यार। देखो रोहन जी कुछ भी कहो हम आपसे बायस नहीं है, लेकिन आप पीछे रह रहे हैं। देखिए आप फास्ट नहीं है यार, ठीक है। लड़का जीत गया है। प्रशांत जी ने मुझे सबसे पहले आंसर दिया कि सर डस्टलिंग तो हम उज्बेकिस्तान के साथ करते हैं। किसके साथ करते हैं सर हम? उज्बेकिस्तान के साथ। छोरा दिल पे ले लिया, बिल्कुल। अगला सवाल पे पता चलेगा क्या सच में दिल पे लिया है या नहीं लिया है। All the girls and all the guys get ready for the next question, and the next question comes to a screen like this. आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा नेक्स्ट सवाल। उससे पहले बता देता हूँ, नेक्स्ट सवाल से पहले प्लीज इसे फॉलो कर लीजिएगा। आपको सभी के सभी इंपॉर्टेंट अपडेट्स और मेरे सारे के सारे जितने भी पीडीएफ्स होते हैं, ये सभी पीडीएफ्स मैं यहीं पे डालता हूं बेटा, सारे पीडीएफ्स मैं यहीं पे डालता हूं, ठीक है। और जो बच्चा मैराथन बैच को ज्वाइन करना चाहता है, फॉर ऑल दोज जो कि तैयारी कर रहा है cuet pg की, तो बेटा कोड यूज कीजिए विजय फाइव, और जैसे आप ये सेशन देख रहे हैं ऐसा ही सेशन डेली पेड के अंदर मेरे साथ लीजिए, ठीक है। यहाँ पे आप टॉप एडुकेटर से पढ़ सकते हैं, इन लाइव क्लास आप जो है सॉल्यूशंस पा सकते हैं, और टेन फुल लेंथ मॉक आप यहाँ पे पा सकते हैं, बहुत ही अमेजिंग जबरदस्त वाले पैकेज के अंदर, ठीक है। And this is for all the MHCET batch. और ये बेटा आठ फरवरी से स्टार्ट हो चुका है। कोड यूज कीजिएगा क्या? विजय फाइव। क्या यूज करना है बेटा? विजय फाइव, ठीक है। किसी भी बैच में आप एनरोल करिए, विजय फाइव आप यूज कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अगला सवाल, Who has been honored with the Player of the Year award by the Asian Chess Federation? Let me see, let me see कितना बच्चा करेक्ट देता है।
एक सेकेंड। नहीं काशवी जी, आज थ्री पीएम वाली क्लास नहीं है, अनुभूति ने गलत दिया है। तन्वी जी, अरे यार फिर लड़की जीत गई यार। बेटा अभी ये सेशन अगले पंद्रह मिनट और चलने वाला है, अगले पंद्रह मिनट से बीस मिनट और चलेगा और उसके बाद हम इस सेशन को एंड करेंगे। बाकी बचा हुआ पूरा सेशन आपका नेक्स्ट संडे होगा, क्योंकि आज हमारा बेसिकली फेलियर हो गया था, लाइट का कट हो गया था। There are 178 people right now. आप सभी से एक वादा है मेरा कि मैं आपको अगला जो संडे है, इस संडे को मैं आपको पूरा कंप्लीट, जितने क्वेश्चन हो गए वो तो हो गए, टोटल मैंने लगभग 400 क्वेश्चन आपके लिए प्लान किए हैं और ये वो क्वेश्चन है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है गाइस एंड गर्ल्स। लिख लो, कहीं पे छाप लो, ठीक है, ओके। और आपको संडे को ये सुबह 10 बजे मेरी क्लास मिलेगी, 10 ए एम पे ये मेरी क्लास आपके साथ में हो रही होगी। इस क्लास को भूल मत जाइएगा, इस क्लास में बहुत इंपॉर्टेंट। गुरुजी अब तो बहुत गड़बड़ हो गया है, 10 बजे आए फिर तो जमा जम हो गया और आपको टू एक्स में देख के पकड़ लिया हूं। बताइए, आशीष जी ने अब टू एक्स पे जाके हमको पकड़ पाए हैं, हा? बहुत बढ़िया। सो संडे को डेट फिक्स कर लीजिएगा, संडे को मैं आप लोगों से मिल रहा हूं, ठीक है बेटा। चलिए जी, गुकेश साहब जो है इन्हें अब के बाद जो है player of the year award for the best ace chess federation की तरफ से दिया गया है। सर जब से मैं विनर आई तब से मेरा फोन ही हैंग होने लगा। <laughs> चलिए, किसी की बुरी नजर लगी थी, आज हम पे भी लगी थी। चलिए, who has been elected as the new chairman of Central Electricity Regulatory Commission CERC। चलिए भैया, हाँ अभी देख लेते हैं कौन दिया है सबसे पहले। शुभराज द्विवेदी जी, शुभराज द्विवेदी जी का स्वागत किया जाए तालियों के साथ, गड़गड़ाहट के साथ, उनके सवाल के जवाब के साथ। और अपना स्कोर कार्ड आप क्या लिख रहे हैं? Are you guys writing your score card? क्या आप अपना स्कोर कार्ड बना रहे हैं कि नहीं बना रहे हैं कि हम कितना गलत किए हैं, कितना सही किए हैं? और जहां तुक्का मारते हो ना, कोई सवाल में अगर तुक्का मारते हो तो उसके आगे स्टार लगाया करो कि हमने कुछ तुक्के भी मारे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। और जो नए जुड़ रहे हैं इस सेशन में, प्लीज लाइक करते हुए आगे बढ़िएगा, ठीक है। चलिए चलिए, बहुत बढ़िया। जिष्णु बोरा जी, कौन है बेटा? करेक्ट आंसर आपके जिष्णु बोरा जी जो है, ये हमारे सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन के सीईआरसी के जो है वो बने हैं क्या? That is chairman, new chairman, ठीक है बेटा, बोरा साहब, है ना। कहां से बेटा ये? आसाम से। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल की तरफ आते हैं। अगला सवाल ये रहा, Who has recently become India's 81st chess grandmaster? 81st, 81st, Tanvi का फर्स्ट है। चलिए अब की बार देख लेते हैं तन्वी है कौन है। Let me see, let me see, let me see, let me see, एक सेकेंड भाई, लेट मी सी। आहा, आहा, मजा आ गया। चलिए आंसर जो है आखिरी में बताऊंगा। सर रियली सर आंसर भी दे रहे हैं तो बाद में जा रहा है, कोई बात नहीं, मैं तो क्वेश्चन भी लिख रही हूँ आंसर भी, इसलिए टाइम नहीं मिल पा रहा आंसर देने का। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, सबका अपना अपना तरीका है। बहुत बढ़िया। यहाँ पे रोहित जी सबसे पहले आए भाई, सबसे पहले रोहित जी आए हैं। सबसे पहले कौन है? रोहित जी है जिनका आंसर मेरे पास पहुंचा है। ठीक है भैया, उन्होंने मेरे को आंसर दिया है। सनातना दास साहब जो है उनको मिला था एटी फर्स्ट ग्रैंड चेस मास्टर। ठीक है भैया, ओके। थोड़ा कंफ्यूज करने के लिए जो है विघ्नेश को वापस से लेकर आया था, लेकिन कंफ्यूजन बहुत सारों को हुआ। चलिए करेक्ट आंसर क्या आपका? सन्या सयांतना दास जी। चलिए चलिए ओके, अगला सवाल। Mauganj has become fifty third district of which state? Mauganj. चलिए भैया, चलिए, कम ऑन कम ऑन। शिवम जी, शिवम जी जो है, शिवम जी आंसर लेकर आए थे लेकिन गलत दे दिए यार, शिट, आंसर गलत दे दिए यार। क्विक तो दिए थे शिवम जी, शिवम जी ने क्विकली तो आंसर दिया लेकिन गलत दे दिया। देखते हैं जरा कितना बच्चा फिसलता है हमारे से। चलिए भैया, चलिए, बहुत बढ़िया, जबरदस्त, क्या बात है, क्या बात है। ऑलमोस्ट बच्चे का आंसर आ गया है मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश। सर क्लास कब से स्टार्ट हुई है? यार बेटा क्लास आज गड़बड़ हो गया यार, थोड़ा सा आज गड़बड़ हो गया है, I am so sad about it. ठीक है, आ, पहले ही भाग जाती है वापस। आ, आज थोड़ी सी गड़बड़ हो गई, हम सुबह स्टार्ट तो दस बजे किए थे बेटा, लेकिन बीच में जो है हमें इस क्लास को रोकना पड़ा क्योंकि कुछ प्रॉब्लम हो गया था टेक्निकल ग्लिच के कारण। ठीक है, चलिए अगले सवाल की तरफ आते हैं। Who has taken over as the twenty-eighth Controller General of the Accounts? Controller General, sir बजे स्टार्ट हुई, हाँ साढ़े ग्यारह बजे हमने फिर से वापस स्टार्ट किया है इसको, आ, लेकिन दस बजे वाली क्लास से तो हम मिस कर ही गए ना बेटा। तन्वी जी जो है हमारे साथ में, तन्वी जी जो है वो एकदम से कूद फांद के आई हैं।
सर अब तो टाइपिंग भी नहीं हो रहा है। <laughs> चलिए थोड़ा स्लो कर दूं क्या, थोड़ा स्लो कर दूं भाई। किसी के दोस्त अगर कहीं पे बैठे हैं और किसी दूसरे किसी काम में लगे हुए हैं तो जरा जाके एक बार सबको बुला लीजिए, सबको बुला लाइए। इधर उधर कहीं आपके अगर दोस्त फंसे हुए हैं, कहीं और बैठे हुए हैं, तो उन्हें कह दीजिए कि एक बार विजेंद्र सर से मिलने आ जाइए, सर एक बहुत बड़ा अपडेट दे रहे हैं। जरा अपने सभी दोस्तों को बुला लीजिए। कोई बच्चा किसी चैनल पे कुछ पढ़ रहा होगा, कहीं कुछ पढ़ रहा होगा, उन सबको जाके एक बार बॉम्बार्ड करके आ जाइए कि विजेंद्र सर से मिल लो भैया फटाफट। करंट अफेयर के एकदम महाभारत चल रही है, क्विकली सबको बुला लाइए एक बार, एक बार सबको बुलाइए। एक बहुत अपडेट, बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट आपको दे दूं मैं उसके बाद। चलिए गुरुजी, आपकी क्लास से बहुत प्यार हो गया है। मेरा 27 को पेपर था, फिर मैं आपकी क्लास लेने लेकर मेरे हाथ साथ कर दिया है। क्या बात है, क्या बात है भाई, क्या बात है। एस एस दुबे साहब जो हैं, that is the correct answer. यार आशीष जी देखिए, आपकी मेहनत है बेटा, आप जितनी मेहनत करेंगे उतना ही रिजल्ट आपको मिलने वाला है मेरे लाल, मेरे प्यारे बच्चों। That is why I से कि मैं सिर्फ एक मोहरा हूं, बाकी काम आप ही कर रहे हैं, सब कुछ आप खुद कर रहे हैं, मैं सिर्फ एक मोहरा हूं। और मैं आपसे एक वादा कर सकता हूं, मुझे कितनी भी मेहनत करनी पड़े, लेकिन अब की बार की मैराथन जो लेकर आऊंगा ना संडे को, उस मैराथन में आपको मैं वादा करता हूं सारे वो सवाल होंगे जिसे आप एग्जाम में देख रहे होंगे, ठीक है, सारे वो सवाल होंगे। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ता हूं और अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा, which country has propose to create international big cat alliance? किस कंट्री ने प्रपोज किया? सर थोड़ा ब्रेक दीजिए। नहीं बेटा, क्लास ही खत्म कर रहे हैं इसके बाद, अब अब क्लास ही खत्म करेंगे। चलिए अनुभूति जी, क्या बात है अनुभूति जी, क्या बात है, क्या बात है। इस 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 वाले सेक्शन के बाद आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि एक बार अपना स्कोर कार्ड भेज दें मुझे भैया, एक बार अपना स्कोर कार्ड भेज दें भाई, एक बार। बहुत बढ़िया सर, जैन से सीए पढ़ लूं तो सत्तर परसेंट आंसर गलत हो रहे हैं। क्या बात है भाई, जनवरी के आपने पढ़े नहीं है सर, मैंने तो जनवरी से सीए पढ़ना चालू किया है, मेरे तो सेवेंटी परसेंट गलत हो रहे हैं। खुशी जी, इसके पीछे का राज तो अब मुझे ढूंढना पड़ेगा, आपके साथ बैठना पड़ेगा, आपके साथ बैठना पड़ेगा, आपको समझाना पड़ेगा। करेक्ट आंसर है भारत, मेरा प्यारा भारत, ठीक है बेटा, बिग कैट अलायंस है ना। चलिए बहुत ही बढ़िया, correct answer is your big cat alliance India. Which country chaired the nineteen BIMSTEC ministerial meeting? किसने किया है भैया मिनिस्ट्रियल मीटिंग ऑफ बिम्स्टेक किसने किया है? क्विकली।
फाइनली कौन जीता एक क्वेश्चन में डिसाइड नहीं होगा भाई, एक क्वेश्चन में नहीं होगा, एक क्वेश्चन में कैसे कर देंगे यार। तन्वी बहुत बेहतर परफॉर्म की है, तन्वी जो है बहुत जबरदस्त परफॉर्म किया आज तन्वी ने, जबरदस्त एक नंबर परफॉर्म किया है तन्वी ने यार, literally I am happy to see that. चलिए <laughs> बहुत बढ़िया, थाईलैंड, हाँ मैंने आपको बताया भी था कि घूमने के लिए भी बड़ी बेहतरीन जगह है, याद रखना बेटा, भूल मत जाना। क्या बात है, तन्वी कह रही है कि सर आपकी क्लास डेली देखती हूँ टीवी पे, तो इसका फर्क तो पड़ेगा ना, हाँ फर्क तो पड़ेगा। चलिए अगले सवाल की तरफ आता हूँ। And five day long Yaosang festival has begun in which state? Yaosang festival हम इसके बारे में Current Affairs के अंदर पढ़ चुके हैं भैया, ये गलत नहीं होना चाहिए, ये गलत नहीं होना चाहिए भैया, किसी का भी गलत नहीं होना चाहिए। नहीं यार बेटा, नहीं बेटा, नहीं। यहाँ पे शिवम बेटा बहुत बढ़िया यार, जबरदस्त। यार योसांग फेस्टिवल की बात हो रही है यार, मैंने आपको बताया भी था कि ये बहुत ही लाइमलाइट में रहा स्टेट, इस स्टेट के अंदर अभी बहुत कंट्रोवर्सीज देखने को मिली। आप याद क्यों नहीं कर पाते हैं यार बेटा? इन चीजों को याद करना है, रटना नहीं है, स्टोरी बनानी है, स्टोरी बनानी है, स्टोरी के साथ याद करना है, तब याद होगी चीजें। करेक्ट आंसर है मणिपुर बेटा, मणिपुर। फाइव डे लॉन्ग पूरा प्रोग्राम ये होता है, ठीक है। और बेसिकली इसके अंदर जो है कल्चरल एक्टिविटीज जो है वो की जाती हैं। बहुत सारे लोग यहाँ पे पूरे वर्ल्ड से जो है विजिट भी करते हैं, और इसीलिए मैंने ये पूछा बिकॉज अब की बार मणिपुर बहुत ज्यादा लाइमलाइट में था, सवाल पूछा जा सकता है एग्जामिनेशन के अंदर। ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है, मार्क कर लीजिएगा मेरी तरफ से। चलिए अगला सवाल की तरफ आता हूं। Which union ministry launch the lean scheme? देखिए ये सर मैंने फर्स्ट दिया, आप देखते नहीं, नहीं मैं अभी देख ही नहीं रहा कि कौन फर्स्ट दे रहा है कौन नहीं दे रहा है। चलिए नहीं यार, अमरजीत सिंह जी साहब जो हैं वो आए हैं सबसे पहले अब की बार, मैंने देख लिया। यार ट्राइबल ग्रुप्स के तो मैं ऑलरेडी Current Affairs में रेगुलर क्लासेस में ले रहा हूं बेटा, ट्राइबल के ऊपर तो मैं ले रहा हूं क्लासेस में। चलिए क्विकली गाइस एंड गर्ल्स, चलिए चलिए।
और कितने क्वेश्चन सर? बस इसके बाद में दो क्वेश्चन और करवाएंगे बेटा जी, और उसके बाद ये क्लास एंड हो जाएगी। Correct answer is your ministry of MSMEs. चलिए आगे बढ़ते हैं। Which airport top the list of the world's best airport release by the Skytrax? चलिए क्विकली गाइस, सर सर एक बार फेस्टिवल पर करंट अफेयर करा दीजिए। ठीक है बेटा, आ, काफी सस्टेनेबल लग रहा है मुझे कि करा देना चाहिए, एक बहुत इंपॉर्टेंट होगा यार। ये सब सवाल आपने किए होंगे, ये सारे सवाल मेरे करंट अफेयर की क्लासेस में आपने किए हैं, सुबह की क्लास में किए हैं। और देखिएगा इसका आंसर भी बहुत धड़ाके से आएगा। यहाँ पे 181 बच्चा है, कम से कम 250 आंसर दिखने चाहिए, क्यों? क्योंकि कुछ बच्चे दो दो बार भी देख देते हैं। अगर मेरे सॉफ्टवेयर में अगर मेरे को 250 आंसर नहीं दिखा तो अगला सवाल लेकर नहीं आऊंगा। चलिए क्विकली क्विकली एवरीबॉडी, बेटा बजट से रिलेटेड भी क्वेश्चन चलिए करवाएंगे आपको अलग से। गुरुजी 12% मैटर करते हैं क्या बेटा? 12% क्या? मैं समझा नहीं आप क्या कहना चाह रहे हो, एक बार सवाल फिर से लिखना बेटा अपना। सर जो भी इंडेक्स रैंक ऊपर से सेपरेट वीडियो बना दीजिए, कंफ्यूजन होता है। ठीक है बेटा, यार बहुत सारे वीडियो मांग रहे हैं आप। चलिए बहुत बढ़िया, आपको मैं ऑलरेडी इसके बारे में बता चुका हूं कि सिंगापुर चंगाई एयरपोर्ट जो है बेटा, इसे वर्ल्ड का सबसे बेस्ट एयरपोर्ट जो है वो घोषित किया गया है। वर्ल्ड का बेस्ट एयरपोर्ट कहां पर मिलेगा आपको? That you will find the Singapore Changi airport. चलिए अगले सवाल की तरफ आता हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, Indian railways to become net zero carbon emitter by which year? देखिए ए टू जेड क्वेश्चन बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। गुरुजी क्लास के क्लास 12 का परसेंटेज मैटर करता है क्या लाइफ में? बेटा क्लास 12 का कोई मैटर नहीं करता और ना ही आपको कभी 2 का टेबल मैटर करता है। आपने कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए आपकी तैयारी कैसी है वो मैटर करता है बच्चे, राइट। और ये सारे सवाल जो है ना, ये सारे सवाल आप लोगों ने स्किप किए होंगे, आधे से ज्यादा बच्चों ने इन सवालों को छोड़ा होगा, मुझे पता है क्यों, क्योंकि ये सवाल आपको कहीं देखने को मिले ही नहीं होंगे, आपने मेरी क्लास पहले अटेंड की ही नहीं होगी। जो लोग मेरे साथ नए जुड़ रहे हैं उनको मैं बता दूं भैया, अगले संडे को हम पूरा 1 ईयर का करंट अफेयर का, पूरे 1 ईयर के करंट अफेयर का हम मैराथन लेकर आ रहे हैं। एक क्लास के अंदर आपका पूरा एक साल का बैकलॉग कवर करवा दूंगा, ठीक है। और आप स्टैंडर्ड ऑफ क्वेश्चंस मेरे जानते ही हैं मैं किस तरीके के क्वेश्चंस लेकर आता हूं। बहुत बढ़िया, करेक्ट आंसर है 2030 तक हम कार्बन फ्री हो जाएंगे। अब जल्दी से बताइए कि 100% रेलवेफिकेशन कौन से स्टेट का हुआ है? 100% रेलवेज कौन से स्टेट के अंदर हो चुके हैं? 100% रेलवे, 100% क्विकली कौन सा स्टेट है जो कि 100% रेलवेफिकेशन हो चुका है? क्विकली गाइस, क्विकली क्विकली गाइस। नहीं बेटा, नहीं बेटा, सबसे पहला स्टेट जो कि 100% रेलवेफाइड हुआ है बेटा हरियाणा हुआ है। क्या हुआ है बच्चे? हरियाणा हुआ है। देखिए गलत कर जाते हैं। करेक्ट आंसर क्या होगा बेटा? हरियाणा होगा। सो करेक्ट आंसर यहां पे आपका 2030 है, जब तक हम नेट जीरो कार्बन एमिटर्स जो हैं वो बन जाएंगे रेलवेज में, और रेलवेज हमारे इंडिया का इंटीग्रल पार्ट है फॉर द ट्रेवल्स। ठीक है सर, गलत हो रहे हैं आंसर काफी, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, एक बार गलत होगा, दो बार गलत होगा, लेकिन उसके बाद जब सही होंगे ना एग्जाम में सही होंगे जरूर। यही तो प्रैक्टिस है, है ना, यही तो प्रैक्टिस है। PM Mitra mega textile park will be set up in how many states? देखिए ये सब सवाल वो सवाल हैं जो कि आपने 100% मिस किए होंगे, छोड़े होंगे, 100% छोड़े होंगे। चलिए कितने स्टेट्स में होने वाला है, और इंडिया के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि अगर मैं आपको बताऊं बांग्लादेश, तो बांग्लादेश जो है वहां पे 70% एक्सपोर्ट्स का काम पूरा का पूरा क्या है, टेक्सटाइल इंडस्ट्री का है। और इसको काउंटर करने के लिए इंडिया के अंदर जो है ये एक बहुत इंपॉर्टेंट, अ, रोल प्ले करेगा टेक्सटाइल पार्क जो है, मेगा टेक्सटाइल पार्क। बहुत ही बेहतरीन भैया, 7 स्टेट्स में। कुछ थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं। तो 7 साइट्स, अ, जो कि लगभग, अ, पीएम मित्रा के अंदर 18 प्रपोजल्स आए थे, तो ये कहां कहां पे होने वाले हैं? तमिलनाडु, तेलंगाना, गुजरात, कर्नाटका, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश एंड महाराष्ट्र। ये भी नाम आपसे पूछे जा सकते हैं, तो इन नामों को भी लिखना। देख कुछ क्वेश्चंस के अंदर आपको एक्स्ट्रा भी चीजें पता होनी बहुत जरूरी है, वो भी जान लेना, और इन्हीं के नोट्स बनाने बहुत जरूरी हैं, बिकॉज इसके कारण इंडिया के अंदर बहुत बड़ा एफडीआई इन्वेस्टमेंट जो है वो आप देख पाएंगे, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। अगला सवाल बड़ा ही इंपॉर्टेंट सवाल, according to the United Nations Sustainable Development Solutions Network report, बहुत इंपॉर्टेंट है report, what is the rank of India in World Happiness Index? World Happiness Index में इंडिया की क्या रैंक है? चलिए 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 क्विकली गाइस एंड गर्ल्स। नहीं बेटा अब हिम्मत ही नहीं बची है, सच बता रहा हूं, एकदम आंतड़ियों में से आवाज आने लग गई है। और सवालों के अंदर यार जब तक मेरे अंदर एनर्जी ना हो तो फिर मैं क्लास लेना पसंद नहीं करता हूं। और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए इनको बहुत डिटेल में पढ़ाना जरूरी है आप लोगों को। इसीलिए आज हम सेशन को जो है यहीं तक रखेंगे और हर बच्चे को बता दूं इसके बाद दो क्वेश्चन और कराऊंगा, उन दो क्वेश्चंस के बाद हम इस क्लास को एंड करेंगे। लेकिन संडे का टाइमिंग अपना फिक्स कर लीजिएगा, संडे को सही सही 10 बजे आप लोगों के साथ जुड़ रहा हूं टॉप 1 ईयर के क्वेश्चंस के साथ में, और दावे के साथ कह रहा हूं आपके एग्जाम के अंदर 80% कंटेंट आपको मेरे यहां से देखने को मिलेगा, 80% कंटेंट, ठीक है, 80% कंटेंट की गारंटी दे रहा हूं, इतना जबरदस्त लेकर आ रहा हूं। करेक्ट आंसर है आपकी 126 रैंक वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स के अंदर। देखिए इंडिया की जो पोजीशन है लास्ट ईयर से इंप्रूव हुई है, जो कि 136 पोजीशन पे था। हैप्पीनेस इंडेक्स जो है बहुत इंपॉर्टेंट है इंडिया के लिए। गुरुजी कुछ बताइए।
जसुन वे में कंप्लेंट रॉड लिए हैं तो बट अभी तक कुछ नहीं हुआ है। आ, बेटा आशीष जी आप मेरे को प्लीज टेलीग्राम पे मैसेज करिएगा बेटा, मैं आपसे पर्सनली बात करूंगा, ठीक है बच्चे, personally I will talk to you. Sir आज के मैराथन के इतने इजी क्वेश्चन थे कि मेरा सिर्फ दो क्वेश्चन ही गलत हुआ, बताइए। अब सीता जी कह रही हैं कि बहुत ही इजी थे, कुछ कह रहे हैं कि सर मेरे तो बहुत सारे गलत हो रहे हैं। तो ये फर्क किस चीज का है पता है? ये सिर्फ फर्क एक ही चीज का है कि आप कंसिस्टेंसी कितनी रख रहे हैं, ठीक है बेटा। चलिए अगला सवाल, Who has been appointed as the new chairman and managing director CMD of the Cotton Corporation of India? बहुत इंपॉर्टेंट है भैया, आज बहुत सही हुए हैं, क्या बात है, मजा आया कि नहीं आया भाई? कॉन्फिडेंस आया कि नहीं आया है? लिटरली सच सच बताना, झूठ मत बोलना, लिटरली सच सच बताना, झूठ मत बोलना, ये जरूरी है। देखो यार मजा आ गया सर, 80% सही थे मेरे। अब ये जो 80% 90% सही हो रहा है ना, ये क्यों हो रहा है? अब इजी क्या होता है? इजी क्या होता है? इजी क्या है? इजी का मतलब हमने पढ़ा है, है ना, और डिफिकल्ट का मतलब हमने या तो पढ़ा है और हमने रिवाइज नहीं करा है, या फिर हमने नहीं पढ़ा है। तो आपने अगर मेरे साथ कंसिस्टेंटली क्लास ली है तो आपने पढ़ा है, और पढ़ा है तो आपको इजी ही लगेगा ना भाई, इजी ही लगेगा ना। बहुत बढ़िया। ललित कुमार गुप्ता जी जो हैं वो अभी कॉटन कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के जो है क्या बने हैं, सीएमडी, चीफ मैनेजिंग डायरेक्टर बने हैं, ठीक है। सर मेरे तो थर्ड जैन से रेगुलर हूं फिर भी गलत जा रहे हैं, बताइए। अब खुशी जी जो हैं वो कह रही हैं कि उनके गलत जा रहे हैं। इसका सबसे बड़ा कारण होगा खुशी जी कि आप या तो नोट्स नहीं बना रही हैं या फिर आप उनको रिवाइज नहीं कर रही हैं। सर मेरे Current Affairs का सी भी नहीं पढ़ता था मैं, और मेरा क्या होगा cuet pg में? सर मैंने Current Affairs का सी भी नहीं पढ़ा था, नहीं मेरा। अब अमरजीत जी कैसा लग रहा है आपको, अब कैसा लग रहा है बेटा? मेरी वॉइस में चेंज चिल्ला चिल्ला के हो गया है, मैं बहुत देर से बहुत जोर से बोल रहा हूं इसलिए थोड़ी आवाज थोड़ी सी अलग लग रही होगी। अगला सवाल, सर आपको फोटो भेजी थी, अच्छा okay. For which mission did Odisha win the UN Habitat's World Habitat Award 2023? कौन से मिशन के लिए? अब हो जाएगा एडमिशन। क्या बात है, क्या बात है सर, बस कर दो अब, बस ये, ये आपका आखिरी सवाल है भैया। This is your last question for today. और इस सवाल के बाद में इस क्लास को हम यहीं पे एंड करेंगे। और जिनको सेशन पसंद आया हो प्लीज एक प्यारा सा लाइक का बटन दबा के 1000 लाइक्स जो हैं वो पूरे कर दीजिएगा इस वीडियो पे। और क्लास खत्म होने के बाद में जरा एक बार लिख दीजिएगा ये, क्योंकि आप जो अभी कमेंट कर रहे हैं ये सारे कमेंट आपके उड़ जाते हैं। क्लास के बाद जो आप कमेंट करते हैं वो कमेंट्स आपके रह जाते हैं, तो उन कमेंट्स को जरा एक बार डाल दीजिएगा, ठीक है। और आपको बता दूं नेक्स्ट संडे, आज ही आपको बता दे रहा हूं, कोई बच्चा अगर रह जाए तो गलती से भी भूल मत जाना। नेक्स्ट संडे आपका या तो 9 बजे से, सुबह की 9 बजे से, या फिर सुबह के 10 बजे से आपका पूरा का पूरा क्लास मेरा होगा, एक ईयर का कंप्लीट एक साथ रिवीजन। ठीक है, पूरा कंप्लीट 1 ईयर का रिवीजन आपका एक साथ कराऊंगा। कम से कम ये 4 या 5 घंटे की क्लास होगी, जिसके बाद आपको 1 ईयर के बैकलॉग्स को देखने की, जानकारी लेने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। ठीक है, हाँ, कोशिश करता हूं कि 9 बजे रख लें ताकि जो है क्लास 12-1 बजे तक खत्म हो जाए। चलिए, okay, so the correct answer is Jagga mission. Jagga mission के लिए जो है इनको UN habitats world habitat award जो है उड़ीसा को दिया गया था। ठीक है बच्चा, so this is something very important. तो ये जरा नोट डाउन कर लीजिएगा कि जो उड़ीसा गवर्नमेंट ने जो जग्गा मिशन चलाया था उसे, उसके लिए जो है इनको ये मिला है। और this is the second time after 2019 that this programme has received the UN Habitats world habitat award. ये दूसरी बार इसी चीज के लिए इनको मिला है, जग्गा मिशन के लिए। ठीक है, नो सर 10 बजे ही। चलिए क्विकली एक पोल लगा देता हूं। एक पोल यहां पे लग नहीं सकता है, मैं नहीं लगा सकता। जरा क्विकली जो है एक बार ये बता दीजिए कि 9 बजे की क्लास ज्यादा बेहतर रहेगी सुबह अगले संडे को या फिर 10। ये आप मेरे को कमेंट के अंदर डाल दीजिएगा बेटा, आपके कमेंट्स को मैं कंसिडर करूंगा। जब हम क्लास को एंड करेंगे ना, क्लास एंड करने के बाद आप अपना कमेंट डाल दीजिएगा कि sir please take class at 9 A M या फिर 10 ए एम। उसके अकॉर्डिंगली जो है अभी ये कमेंट सारे डिलीट हो जाएंगे, मेरी टीम वॉच आउट कर लेगी, उसी के अकॉर्डिंगली हम आपका पूरा प्लान कर लेंगे कि आपको 10 बजे से क्लास स्टार्ट करें या 10 ए एम। जिसकी मेजोरिटी ज्यादा होगी मैं वही क्लास पे जो है प्रेफर करूंगा, उसी टाइम को प्रेफर करूंगा। तो आप प्लीज एक छोटा सा कमेंट डाल दीजिएगा जब क्लास को एंड करता हूं उसके बाद में, और एक प्यारा सा प्यार आपकी तरफ से भेज दीजिए। Thank you so much guys and girls for being with me. Love you all. Signing off advocate Vijendra Singh Chaudhary. Bye bye, take care.